करता हूं। हम हैं exampur कलम से क्रांति। UPSI या आप किसी और एग्जाम के लिए भी देख रहे हैं तो पीआईएल से और पीआईएल आधारित जो केसेस होते हैं, इंपॉर्टेंट केसेस जिन्हें हम महत्वपूर्ण वाद कहते हैं, वहां से प्रश्न अक्सर आते हैं, जरूर आते हैं। आज यही टॉपिक हम लोग साथी शुरू कर रहे हैं। मैं आपको एक बात बहुत अच्छे से बता दूं कि ये जो टॉपिक है इसमें से आपके तीन क्वेश्चन के करीब कुछ पीआईएल के बारे में जानकारी, कुछ पीआईएल से जुड़े केसों के बारे में जानकारी, ये कम से कम तीन क्वेश्चन जब पॉलिटी और आप इसे moolvidhi अर्थात संविधान और moolvidhi दोनों को जोड़ लोगे, <coughs> संविधान को और moolvidhi को, तो आपको पता चलेगा कि तीन प्रश्न कम से कम और एक प्रश्न ढाई नंबर का, तो कुल मिला के साढ़े सात नंबर का जो है ये पीआईएल से आता है। अपने पिछला पेपर आप देख सकते हैं, पीआईएल बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो आप अपनी कॉपी और अपना पेन ले लीजिए। पीआईएल के बारे में जितनी भी विस्तृत चर्चा है आज हम कुछ नहीं छोड़ेंगे। पीआईएल के बारे में संपूर्ण चीजों का डिस्कशन हम लोग करेंगे। समझिएगा मेरी बात भाई। देखिए, हम एक व्यक्ति हैं, व्यक्ति के तौर पर हमको कुछ मानवाधिकार दिए गए हैं। एक ह्यूमन के तौर पर, या आप ये कह सकते हैं एक मानव के तौर पर हमें क्या दिए गए, कुछ मानवाधिकार दिए गए, या जिन्हें हम लोग ह्यूमन राइट्स कह सकते हैं, मानवाधिकार, ह्यूमन राइट्स। चलिए, हम अपने भारत देश के नागरिक हैं, तो भारत देश के नागरिक होने से हमारे संविधान द्वारा जितने भी मौलिक अधिकार दिए गए हैं, हमें मौलिक अधिकार दिए गए हैं। एक इंडियन सिटीजन होने के नाते, एक भारतीय नागरिक होने के नाते हमें कुछ मौलिक अधिकार दिए गए हैं। कुछ मौलिक अधिकार हमें व्यक्ति के होने के नाते मिले और कुछ साथी हमें अपने भारत देश के नागरिक होने के नाते मिले। कुछ हमें मौलिक अधिकार दिए गए, फंडामेंटल राइट्स दिए गए। अब सभी जानते हैं जब भी हमारे अधिकारों का हनन होता है या हमारे अधिकारों का वायलेशन होता है, तो जिसके अधिकारों का वायलेशन होता है या जिसके अधिकारों का हनन होता है उस व्यक्ति को पीड़ित व्यक्ति कहा जाता है कि यह व्यक्ति इस कारण से पीड़ित है, इसके इस अधिकार का हनन हुआ है। चलिए मेरी बात, तो यहां से एक शब्द आता है जिसे कहते हैं लोकस स्टैंडी। क्या कहते हैं? Locus standi. ध्यान दीजिएगा, एक शब्द होता है कानून की भाषा में जिसे कहते हैं लोकस स्टैंडी। इस लोकस स्टैंडी का इंग्लिश में मतलब होता है the right to standing, the right to standing. इसको अपनी कॉपी में नोट करते चलिएगा, इन्हीं का बार बार रिवीजन जब पेपर देकर आओ तो फिर आके मुझे बताना।
कि गलत कह रहा था या सही। चलिए, राइट टू स्टैंडिंग का अर्थ होता है किसी कानूनी प्रक्रिया में, किसी कानूनी प्रक्रिया अथवा मुकदमे में, किसी कानूनी प्रक्रिया अथवा मुकदमे में, किसी कानूनी प्रक्रिया अथवा मुकदमे में पक्षकार होने का अधिकार, पक्षकार होने का अधिकार। अब बहुत ध्यान से इस बात को समझिएगा। Right to a party, right to a party, right to be a party, right to be a party in a legal procedure, in a legal procedure और केस। अब समझिए, जब आपके अधिकारों का हनन हुआ तो जिस व्यक्ति के अधिकारों का हनन होता है वो मुकदमा दायर करता है या उससे कोई सगा संबंधी वो मुकदमा दायर करता है। जैसे मैं बताऊं कि किसी की हत्या हो जाती है, जैसे कोई एक्स व्यक्ति था, इस एक्स व्यक्ति की हत्या हो जाती है, इसकी हत्या, जब इसका मर्डर हो जाएगा तो मर्डर होने से कौन-कौन प्रभावित है? इसके परिवार वाले व्यक्ति प्रभावित है। भाई मर्डर होने से कौन प्रभावित है? इसके परिवार। असल में मर्डर जो होता है पूरे समाज को नुकसान पहुंचाता है। तो अगर कोई व्यक्ति रिपोर्ट दायर नहीं करता तो कोई चौकीदार या पुलिस अपनी तरफ से रिपोर्ट दायर करके एक पार्टी बन जाती है। तो आप ये कह सकते हो कि जिस व्यक्ति के अधिकारों का हनन हुआ था या तो वो पक्षकार होता है या उसका कोई सगा संबंधी, या उसका कोई सगा संबंधी। यस या नो करके बताइए। लेकिन ऐसे मान लेता हूं कि जैसे ये तो यहां पर हत्या का मामला था, जैसे मान लेता हूं किसी की जमीन किसी ने कब्जा कर ली, किसी के जमीन पर किसी अन्य व्यक्ति का कब्जा हो जाता है, किसी अन्य व्यक्ति का कब्जा, तो अब इस मामले में कौन केस फाइल कर सकता है? भाई जिसकी जमीन का कब्जा हुआ है, जो जमीन का वास्तव में मालिक था या जिसके कब्जे में वो जमीन पहले थी या उसके परिवार का कोई व्यक्ति। मतलब आप ये कह सकते हैं कि जिसके अधिकार का हनन होता है वही व्यक्ति केस में पार्टी बन सकता है। यह होता है राइट टू लोकस स्टैंडी या राइट टू स्टैंडिंग, कि किसी मामले में किसी कानूनी प्रक्रिया, किसी मुकदमे में, किसी कानूनी प्रक्रिया अथवा मुकदमे में पक्षकार होने का अधिकार या right to be a party in a legal procedure. यहां तक कोई दिक्कत? अब एक मैं आपको एग्जांपल, यहां तो जिन लोगों का अधिकारों का हनन हुआ था उन्होंने भैया मुकदमा दायर कर दिया। अब मैं एक एग्जांपल लेता हूं बहुत बढ़िया सा, समझिएगा। एग्जांपल क्या है?
<coughs> कि जैसे एक फैक्ट्री है, क्या है साथी, एक फैक्ट्री है, उस फैक्ट्री से जो कचरा निकलता है, उस फैक्ट्री से जो कचरा वाला पानी निकलता है, या उस फैक्ट्री से जो प्रदूषित पानी निकलता है, प्रदूषित पानी, उस फैक्ट्री से जो प्रदूषित पानी निकलता है वो गंगा नदी में जाता है और गंगा नदी का पानी क्या हो जाता है? प्रदूषित हो जाता है। गंगा नदी का पानी क्या हो जाता है? प्रदूषित हो जाता है। अब गंगा नदी के प्रदूषित होने से क्या मात्र एक व्यक्ति को प्रभाव पड़ेगा या एक पूरे के पूरे समाज या जनता पर उसका प्रभाव पड़ेगा? पूरी पब्लिक इससे प्रभावित होगी? ये आप सोच के बताइए भाई, क्या गंगा नदी का पानी प्रदूषित होने से सिर्फ व्यक्ति प्रभावित होगा कोई एक, या पूरा समाज, या ये कह सकते एक बड़े पैमाने पर जनता प्रभावित होगी? दूसरी बात समझिए, दूसरी बात समझिए, तो यहां पर आप ये कह सकते हो कि एक व्यक्ति भी प्रभावित हो सकता है, लेकिन एक व्यक्ति प्रभावित होने के स्थान पर यहां पर साथी समस्त जनता पर प्रभाव पड़ता है। किस पर प्रभाव पड़ता है? समस्त जनता पर प्रभाव पड़ता है। और यहां पर अगर समस्त जनता की ओर से उनके फायदे को आप ये कह सकते हैं जनहित में, जनहित का मतलब क्या होता है? नेता अक्सर वादे करते हैं भाई हम जनहित के काम करेंगे, हम ये सड़क बनवाएंगे, हम पुल बनवाएंगे। जनहित में, या आप ये कह सकते हैं पब्लिक वेलफेयर के लिए पूरे जनता की ओर से, या आप ये कह सकते हैं लोक हित में, या आप ये कह सकते हैं सार्वजनिक हित में, अगर कोई व्यक्ति, अगर कोई व्यक्ति या अथवा कोई एनजीओ या संगठन, कोई व्यक्ति अथवा संगठन केस दायर करे या फिर सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट या कोर्ट में कोई याचिका दायर करे, तो उसी को आप क्या कहते हो? जनहित याचिका कहते हो। क्या कहते हो? जनहित याचिका। समझिएगा मेरी बात कि वैसे नॉर्मल मामलों में क्राइम आदि या जो सिविल के मामले होते हैं उनमें एक व्यक्ति के अधिकार प्रभावित होते हैं, वो प्राइवेट, वो व्यक्ति प्राइवेट लिटिगेशन करता है, मतलब वो अपने व्यक्तिगत तौर पर एक पार्टी बनता है और वो फिर याचिका या कोर्ट केस करता है, और उसे हम कहते हैं कि भाई उस मामले में उसका लोकस स्टैंडी है, उस मामले में उसका लोकस स्टैंडी है। लेकिन यहां पर जो लोकस स्टैंडी है वो व्यक्ति अपने लिए नहीं खड़ा, वो व्यक्ति पूरे समाज के हित के लिए खड़ा है, वो जनहित में याचिका दायर कर रहा है। तो साथ ही लोक हित जो है या जो लोकस स्टैंडी है उसका विस्तार हो जाता है। क्या हो जाता है? विस्तार हो जाता है। तो लोकस स्टैंडी से समझ में आया लोकस स्टैंडी शब्द क्या होता है, क्या कहा है? किसी कानूनी मामले अथवा मुकदमे में पक्षकार होने का अधिकार।
सामान्य, सामान्य तौर पर क्या होता है कि जो व्यक्ति कानून के उल्लंघन आदि से पीड़ित अथवा प्रभावित है, अर्थात अपने किसी अधिकार के उल्लंघन से या अधिकार के अतिक्रमण से प्रभावित है, वो न्याय की मांग के लिए कोर्ट में याचिका दायर करते हैं और इसको आप प्राइवेट लिटिगेशन भी कह सकते हो, क्योंकि वो व्यक्ति अपने खुद के फायदे के लिए, प्राइवेट लिटिगेशन मतलब वो जीतता है तो उसका स्वयं का फायदा है। किसका फायदा? उसका स्वयं का फायदा है। उसके जो अधिकार का अतिक्रमण हुआ था उसे उसके लिए राहत या कोई आदेश मिल जाएगा। स्वयं के फायदे के लिए या तो राहत या कोर्ट उसके पक्ष में आदेश करेगा। अब मान लेता हूं अगर आपका कोई अधिकार प्रभावित नहीं हुआ है तो आप याचिका या मुकदमा दायर नहीं कर सकते। जमीन किसी की कब्जा हुई, आप जाके वहां लंबरदार बन गए कि जी मैं तो इसकी ओर से केस करूंगा, तो कोर्ट आपकी याचिका को स्वीकार नहीं करेगा, आपके को, आपका जो है उसे मुकदमे को स्वीकार नहीं करेगा। लेकिन जो जनहित याचिका होती है, जो पीआईएल होती है, वो लोकहित, लोकहित मतलब पूरी सार्वजनिक, पूरी समस्त जनता के हित में, सार्वजनिक अथवा पूरी पब्लिक के हित में से जुड़े मामलों में अथवा गरीब, असहाय आदि लोगों के हितों से जुड़े मामलों में इस लोकस स्टैंडी का विस्तार कर दिया गया। नॉर्मल व्यक्तिगत मामलों में जिसका अधिकार प्रभावित हुआ है वही मुकदमा दायर कर सकता है। लोकस स्टैंडी ये कहता है कि आपका इस मामले में लोकस स्टैंडी क्या है, पक्ष क्या है। लेकिन जो जनहित याचिका होती है, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, ध्यान दीजिएगा साथी, यहां पर आप जो सार्वजनिक समस्त जनता से जुड़े मामले होते हैं, जैसे जो गंगा नदी के पानी से प्रदूषण था उससे पूरी समस्त जनता को नुकसान था, तो इन मामलों में इस लोकस स्टैंडी का विस्तार कर दिया जाता है। पूरी जनता को रिप्रेजेंट करने के लिए पूरे समाज को एक व्यक्ति अथवा संगठन भी प्रतिनिधित्व दे सकते हैं। तो आप इसे रिप्रेजेंटेटिव लिटिगेशन भी कह सकते हो। क्या कह सकते हो? प्रतिनिधित्व, प्रतिनिधित्व याचिका भी कह सकते हो, रिप्रेजेंटेटिव, रिप्रेजेंटेटिव लिटिगेशन। क्यों? क्योंकि एक पूरे समस्त अधिकारों को, पूरी जनता के समस्त अधिकारों को यहां पर कौन, एक व्यक्ति उनकी ओर से रिप्रेजेंटेटिव प्रतिनिधि बनकर उनके पक्ष को अदालत में रखता है। यहां पर आप यह भी कह सकते हो, अर्थात जिनके अधिकार प्रभावित नहीं हुए हैं वो भी सार्वजनिक हित में, जनता के हित में या निर्बल असहाय लोगों की ओर से याचिका दायर करते हैं। तो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन क्या होती है कि जो समाज से जुड़े, जनता से जुड़े मामले हैं, उन मामलों में इस लोकस स्टैंडी का विस्तार कर देती है। अर्थात जिन लोगों के अधिकार प्रभावित नहीं भी हुए हैं, जिनका स्वयं का कोई फायदा नहीं है या नुकसान नहीं है, वो लोग भी पूरी जनता के पक्ष में याचिका दायर कर सकते हैं, याचिका दायर साथी कर सकते हैं। अब समझिएगा, जैसे यहां पर एग्जांपल दिया गया है, जैसे पर्यावरण से जुड़े मुद्दे। भाई जो पर्यावरण से जुड़े मुद्दे होते हैं ये तो समस्त जनता को प्रभावित करते हैं। जब ये समस्त जनता को प्रभावित करते हैं तो जनता की ओर से एमसी मेहता नाम के एक पर्यावरणविद हैं। एमसी मेहता क्या है? पर्यावरणविद। इन्होंने कई सारी सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट में पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन या जनहित याचिका दायर की पर्यावरण से जुड़े मुद्दों पर लेकर। एमसी मेहता के नाम से आपको बीसियों केस मिल जाएंगे। तो एमसी मेहता बनाम भारत संघ, इस केस में गंगा नदी में बढ़ते प्रदूषण को, जो कानपुर में चमड़ा फैक्ट्री है वहां से जो पानी गंगा नदी में जाता है, उसके विरुद्ध एमसी मेहता जी ने बहुत ज्यादा कार्य किया है और इन्होंने पूरी जनता के हित को रिप्रेजेंट किया है, पूरी जनता के हित को। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक चीज याद रखिएगा, भारत में बात करें तो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, जनहित याचिका, अंग्रेजी में इसको क्या कहते हैं? पब्लिक माने जनता, इंटरेस्ट का अर्थ होता है उनका फायदा, उनका हित, जनहित, और लिटिगेशन का अर्थ क्या होता है? कानूनी प्रक्रिया या कोई केस करना, जनहित याचिका। तो जो पीआईएल होती है यह भारत में किसी कानून आदि में परिभाषित नहीं है, यह न्यायिक सक्रियता की देन है। किसकी देन है? न्यायिक सक्रियता। न्यायिक सक्रियता एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब सभी जानते हैं कि साथी जो हमारा अनुच्छेद तेरह है वो अगर विधायिका, संसद आदि ने कोई ऐसा कानून बनाया है जो सुप्रीम कोर्ट में, जो मतलब हमारे संविधान का उल्लंघन करता है, तो जुडिशियल रिव्यू, न्यायिक समीक्षा का अधिकार है। किसको है? सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट को न्यायिक समीक्षा का अधिकार है। इसी तरह अनुच्छेद इक्कीस जो है वो जीवन का अधिकार देता, राइट टू लाइफ, और जीवन के अधिकार में बहुत सारे अधिकार समय समय पर सुप्रीम कोर्ट ने शामिल किए हैं। तो सुप्रीम कोर्ट जो ये संवैधानिक, जो संविधान में अलग अलग बातें कही गई हैं मौलिक अधिकार आदि में, उनका विस्तार कर देती है, तो इसी को न्यायिक सक्रियता या जुडिशियल एक्टिविज्म कहा जाता है। या आप ये कह सकते हैं कि संवैधानिक उपबंधों का एक बहुत ही लिबरल, या आप ये भी कह सकते हैं कि स्वतंत्र वर्णन, जिसमें ऐसे कुछ ऐसे बहुत सी चीजें होती हैं, ऐसे बहुत से पॉइंट होते हैं जिनके ऊपर संसद आदि ने कोई कानून नहीं बनाया होता, संसद आदि ने कोई कानून नहीं बनाया होता, यह कार्य न्यायालय पे छोड़ देते हैं, तो न्यायालय अपने फैसले आदि में उन चीजों को कवर करता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे विशाखा गाइडलाइंस। विशाखा गाइडलाइन क्या है कि कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न से, यौन उत्पीड़न रोकने से संबंधित दिशा निर्देश।
अब हमारी भारत सरकार ने या किसी राज्य सरकार ने इस कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न से पहले उन्नीस सौ सत्तानवे से पहले कोई कानून आदि नहीं बना रखा था। तो सुप्रीम कोर्ट ने न्यायिक सक्रियता का परिचय देते हुए, सुप्रीम कोर्ट ने न्यायिक सक्रियता का परिचय देते हुए कुछ दिशा निर्देश जारी किए और उन्हीं दिशा निर्देशों के आधार पर बाद में 2013 में कानून आया। तो ये जो विशाखा गाइडलाइंस थी, ये न्यायिक सक्रियता की देन थी, जिसमें कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न या आप ये कह सकते हैं sexual harassment at of women at work place, इसका साथी रोकथाम को ये विशाखा गाइडलाइंस या विशाखा दिशा निर्देश दिए गए। तो सक्रियता का मतलब क्या है कि एक लोक न्याय, लोकतंत्र है, लोकतंत्र में सब न्याय की अपेक्षा करते हैं। हमारा जो प्रियम्बल है, प्रस्तावना है, उसमें भी हमें राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक इन न्याय की बात कही गई है। तो जो वो सामाजिक वाला जो न्याय है, उस न्याय को देने के लिए सुप्रीम कोर्ट अपने परंपरागत स्वरूप से बाहर आकर ऐसे अनेक मुद्दों पर जो जनता से जुड़े होते हैं, समाज के फायदे से जुड़े होते हैं, उन पर अपनी राय देता है, फैसले देता है, दिशा निर्देश देता है। इसी को जुडिशियल एक्टिविज्म कहते हैं। जैसे कि स्मोकिंग करते हैं बहुत सारे लोग, जो पैसिव स्मोकिंग होती है कि लोग खुले में स्मोक करते हैं, तो इनसे उन लोगों के अधिकार प्रभावित होते हैं जो कि स्मोक नहीं करते, क्योंकि जो स्मोक करता है, सिगरेट आदि बीड़ी पीता है, वो धुआं बाहर छोड़ता है, और जो एक आम नागरिक है जो कि सिगरेट आदि नहीं पीता, वो धुआं उसके फेफड़ों में भी जाता है। तो एक तरीके से आप ये कह सकते हो कि पैसिव तौर पर, अक्रिय तौर पर वो भी तो स्मोकिंग का शिकार हो रहा है। तो यहां से हमें एक दो तीन चीजें पता चलती है कि न्यायिक सक्रियता का मतलब है कि ट्रेडिशनल ताने बाने से बाहर निकलकर ऐसे मामलों में सुप्रीम कोर्ट के आदेश आदि आना कि जिन पर अभी विधायिका या संसद आदि ने कोई कानून आदि नहीं बनाया, या लोगों को सामाजिक न्याय दिलाने के लिए, उनके अधिकार सुनिश्चित करने के लिए सुप्रीम कोर्ट आदि के द्वारा दिए गए फैसले, जुडिशियल एक्टिविज्म। तो जो अपनी पीआईएल है, ये इसे जुडिशियल एक्टिविज्म का नजरिया देन है या इसका परिणाम है भारत में। कभी-कभी क्या होता है कि जो न्यायालय होते हैं वो मीडिया रिपोर्ट के आधार पर, या आप ये कह सकते हैं कि कभी-कभी न्यायालय मीडिया रिपोर्ट आदि के आधार पर स्वतः संज्ञान भी ले लेते हैं, अर्थात ना तो कोई पत्र भेजने की जरूरत पड़ती, ना ही कोई पीआईएल याचिका दायर करने की जरूरत पड़ती। न्यायालय स्वतः सुओ मोटो, सुओ मोटो भी कई मामलों में सुनवाई करते हैं, उसे एक तरीके से आप ये कह सकते हो पीआईएल के तौर पर ही मानते हैं। आगे हम लोग पढ़ेंगे कि सुप्रीम, आगे अभी इससे पहले हम दो तीन चीजें और जानते, समझने की कोशिश कीजिएगा। पीआईएल का इतिहास, पीआईएल का इतिहास, पीआईएल का इतिहास पूरे संसार में। अब सभी लोग नोट करना इसको कॉपी में, और तुम फिर पेपर में इस चीज का वजन देखना। पीआईएल का इतिहास या पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, जनहित याचिका का इतिहास। जनहित याचिका का जो इतिहास है वो अमेरिका से शुरू हुआ है। कहां से शुरू हुआ है साथी? जनहित याचिका का जो इतिहास है वो अमेरिका से शुरू हुआ है। अमेरिका से कैसे? 1876 में अमेरिका में एक बहुत ही फेमस केस आया जिसका नाम था जीडियोन बनाम वेन राइट केस। क्या नाम था इसका? जीडियोन बनाम वेन राइट केस करके ये अमेरिका में 1876 का केस था। इस केस में जो अमेरिका के जज थे, उन नौ जजों ने साथी, उन नौ जजों ने, अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट के जजों ने, सुप्रीम कोर्ट के नौ जजों ने एक पत्र, एक पोस्ट कार्ड को, एक पोस्ट कार्ड को, या आप ये कह सकते एक लेटर को, एक पोस्ट कार्ड अथवा लेटर को, एक पोस्ट कार्ड अथवा लेटर को याचिका के तौर पर स्वीकार किया था, याचिका के तौर पर स्वीकार किया था, याचिका के तौर पर स्वीकार किया था। यहीं से जो एक परंपरागत मुकदमा दायर करने की प्रक्रिया होती है, उस प्रक्रिया से हटकर, भाई मुकदमा दायर करने की प्रक्रिया क्या होती है? वकील के पास जाओगे, एक याचिका दायर करोगे पूरी टाइप वाइप करवा के। इस केस में जीडियोन बनाम वेन राइट के केस में जजों ने सिंपल एक याचिका को ही साथी, एक पत्र को ही याचिका के तौर पर स्वीकार कर लिया। फिर धीरे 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 और इसी के बाद में वहां पर एक लीगल एड ऑफिस खोला गया, या आप ये कह सकते हैं विधिक सहायता केंद्र खोला गया। अगर हम भारत कर, भारत की बात करें, पीआईएल भारत में, तो हमारे यहां पर पीआईएल दायर, कोई भी याचिका दायर करोगे तो सबसे पहला जो पॉइंट आता है वो लोकस स्टैंडी का पॉइंट आता है। किसका पॉइंट आता है? लोकस स्टैंडी का पॉइंट आता है। तो ये बातें 1971 की, ये अपने एक जज कृष्णा वी आर कृष्णा अय्यर करके थे, सुप्रीम कोर्ट के जज साहब, सुप्रीम कोर्ट के जज साहब वी आर कृष्णा अय्यर करके थे, या आर वी कृष्णा अय्यर, कृष्णा अय्यर करके जो जज साहब थे, आप कृष्णा अय्यर ही उनका नाम लिख लीजिए। तो कृष्णा अय्यर जी ने भी एक लीगल एड के ऊपर एक रिपोर्ट में यह बात कही कि जो कानून है, जो ये विधि है, उसे लोगों के पास तक जाना चाहिए, ना कि लोग कानून के पास तक आए। मतलब न्याय पाने का, मुकदमे आदि दायर करने की जो प्रक्रिया है वो बहुत ही सुलभ, स्वच्छ और अच्छी होनी चाहिए। यह बात 1971 के केस में उन्होंने कही। उसके बाद में साथी उन्नीस सौ छिहत्तर की बात है, एक उन्नीस सौ तिहत्तर की। यही बात जज पीएन भगवती ने एक रिपोर्ट में की। जज पीएन भगवती साहब, जज पीएन भगवती बाद में देखेंगे, जिन्हें भारत में पीआईएल का पिता कहा जाता है। भारत में पीआईएल का पिता या पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का पिता कहा जाता है। पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का क्या कहा जाता है? पिता कहा जाता है। 1977 में इन दोनों जजों ने, जज कृष्णा अय्यर, जज कृष्णा अय्यर और पी एन भगवती साहब, जज कृष्णा अय्यर और पी एन भगवती, इन दोनों ने ये कह सकते हो कि एक रिपोर्ट दायर की, एक रिपोर्ट दी, कमेटी बनी और इस रिपोर्ट में लीगल एड के ऊपर चर्चा की गई। विधिक सहायता जो असहाय वर्ग है, जो कि हैवी कोर्ट फीस आदि, क्योंकि वकीलों की फीस लगती है जब आप याचिका दायर करते हो, तो कृष्णा अय्यर और पीएन भगवती साहब ने एक रिपोर्ट दायर की जिसमें विधिक सहायता कि जो गरीब या असहाय लोग हैं या जो कि अनएजुकेटेड हैं, उन्हें इस वजह से वो कानून की सहायता नहीं पा पाते, या आप ये कह सकते हैं वो लोग लीगल एड या न्याय प्राप्त नहीं कर पाते। तो इनकी सहायता के लिए, इनकी सहायता हेतु जो ये याचिका आदि होती है, इनका जो प्रक्रिया होती है, इस प्रक्रिया को, इनके प्रोसीजर को बहुत ही सरल बनाया जाए। याचिका के प्रोसीजर को बहुत ही ज्यादा सरल आदि बनाया जाए। इसको सरल आदि बनाने के लिए आपको लोकस स्टैंडी जो होता है, उस लोकस स्टैंडी का विस्तार करना पड़ेगा। तो लोकस स्टैंडी से संबंधित, लोकस स्टैंडी से संबंधित, लोकस स्टैंडी के विस्तार से संबंधित कुछ प्रमुख केस, विस्तार से संबंधित कुछ प्रमुख केस, <coughs> विस्तार से संबंधित कुछ प्रमुख केस की बात करते हैं जो किससे संबंधित है? लोकस स्टैंडी के विस्तार से संबंधित है। अर्थात वो केस जिनमें किसी एक व्यक्ति के द्वारा याचिका दायर नहीं की गई थी, बल्कि कई व्यक्तियों के द्वारा वो याचिका दायर की गई थी, फिर भी सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को माना कि कोई बात नहीं, अगर यह याचिका किसी संगठन के द्वारा भी दायर की गई है तो वो एक सार्वजनिक हित या सभी की ओर से उनके कॉमन समान।
हितों को ध्यान में रख के दायर की गई है और ये आर्टिकल 32 के तहत मेंटेबल है। तो याद रखिएगा, लोकस स्टैंडी के विस्तार से संबंधित जो पहला केस आ जाता है वो आ जाता है आपका मुंबई कामगार सभा बनाम अब्दुल भाई। मुंबई कामगार सभा, मुंबई कामगार सभा बनाम मुंबई काम, कामगार सभा बनाम अब्दुल भाई फैजुल भाई, अब्दुल भाई फैजुल भाई। बोनस से संबंधित केस था और जो मजदूर थे उनकी एक संस्था थी मुंबई कामगार सभा, इसकी ओर से 1976 में यह केस दायर किया गया था जज कृष्णा अय्यर की अदालत में। और कृष्णा अय्यर साहब ने यहां पर कहा कि भाई देखो ये मेंटेबल है, क्योंकि इसमें लोकस स्टैंडी को सबसे पहले क्लियर किया गया कि अगर कोई कार्य सभी के हित में किया जा रहा है तो जरूरी नहीं है कि एक व्यक्ति ही दायर करे, उसकी ओर से कोई संगठन भी इसको दायर कर सकता है, कोई संगठन भी इसको दायर कर सकता है। समझ रहे हैं मेरी बात? उसके बाद में आ जाता है भाई साहब second case, fertiliser corporation of India, fertiliser corporation of India, fertiliser corporation of India of India बनाम भारत संघ का case versus union of India, नवंबर 1981। यह भी लोकस स्टैंडी से संबंधित केस था। फर्टिलाइजर कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के विरुद्ध यह केस था। चलिए तीसरा आ जाता है साथी आपका अखिल भारतीय शोषित रेलवे कर्मचारी संघ, अखिल भारतीय शोषित, अखिल भारतीय शोषित, अखिल भारतीय शोषित रेलवे कर्मचारी संघ, रेलवे कर्मचारी संघ बनाम भारत संघ, बनाम यूनियन ऑफ इंडिया का अर्थ होता है भारत संघ। यह भी 1981 का केस है। यह साथी कुछ बहुत बेहतरीन केस है जो शुरुआत में लोकस स्टैंडी से संबंधित थे, जहां पर जिस व्यक्ति के अधिकार प्रभावित हुए हैं सिर्फ वही याचिका दायर नहीं कर सकता। यह भी कहा गया कि सार्वजनिक हित में या अगर कई लोगों के हित समान है तो उनकी ओर से कोई संगठन आदि भी याचिका दायर कर सकता है। अब आ जाते हैं साथी पीआईएल पर भारत का पहला केस, भारत की पहली पीआईएल। ये सारे केस किससे संबंधित थे? ये सारे केस साथी आपके लोकस स्टैंडी से संबंधित थे, जिनमें मुंबई कामगार सभा वाला जो था ये साथी इस हुसैन आरा खातून केस से भी पहले का था, इस हुसैन आरा खातून केस से भी हुसैन आरा खातून केस जो है इससे भी पहले का केस था, इससे भी साथी पहले का केस था, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, समझ रहे मेरी बात। <coughs> मुंबई कामगार सभा, फर्टिलाइजर कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया और अखिल भारतीय शोषित रेलवे कर्मचारी संघ। भारत की प्रथम आई प्रथम PIL, first PIL of India, first PIL. समझिए इस पीआईएल में क्या था। अखबार में एक रिपोर्ट आती है, बिहार के एक अखबार में, कि बिहार के जेलों में चालीस हजार से अधिक ऐसे कैदी हैं जिन कैदियों पर अभी मुकदमा चल रहा है, उन्हें सजा नहीं दी गई, फिर भी वो जेलों में बंद है। ऐसे कैदियों को अंडर ट्रायल कैदी कहा जाता है। क्या कहा जाता है साथी? अंडर ट्रायल प्रिजनर कहा जाता है। अंडर ट्रायल, अंडर ट्रायल मतलब बिना बिना सजा के कैद में है वही, अभी उन पर मुकदमा ही चल रहा है। एक्चुअल में क्या होता है, जब तक मुकदमा चलता है कुछ दिनों के लिए अगर घातक गंभीर अपराध नहीं है या गंभीर अपराध का आरोप नहीं है तो जमानत आदि मिल जाती है। लेकिन इन कैदियों को, चालीस हजार से अधिक कैदियों को जमानत आदि नहीं मिलती है। मेरी बात समझ रहे हैं सभी लोग? एक बार शेयर कर दीजिए, यह बहुत मेहनत से बनाया हुआ, दिमाग की सौ टेंशन होते हुए भी मैं तुम्हारे लिए एक एक चीज को क्लियर कर दूंगा। फिर क्वेश्चन कराऊंगा चालीस पैंतालीस, और जो दो हज़ार सत्रह में आए या अभी आए, एक भी क्वेश्चन तुम्हारा गलत नहीं होगा। लेकिन तुमसे रिक्वेस्ट है, तुम सब लोग शेयर कर देना, हिम्मत से मिल जाती है, ठीक है, हिम्मत से मिल जाती है, प्लीज थोड़ी सी। तो फर्स्ट पीआईएल की जो बात करेंगे, फर्स्ट पीआईएल, ये बात है साथी उन्नीस सौ उन्यासी की, 1979, 9 मार्च 1979 की बात है। कब की बात है? 9 मार्च 1979। एक वकील थी जिनका नाम था कपिला हिंगोरानी, एक एडवोकेट थी जिनका नाम क्या था? कपिला हिंगोरानी। बहुत ही ज्यादा एकदम जबरदस्त एडवोकेट जिन्हें कहते हैं, कपिला हिंगोरानी। कपिला हिंगोरानी और उनके पति दोनों ही वकील थे। ये एक रिपोर्ट देखते हैं और रिपोर्ट पर पढ़ते हैं कि भाई उसमें चालीस हजार के करीब कैदी अंडर ट्रायल है। तो वकील कपिला हिंगोरानी बिहार के चालीस हजार, बिहार के चालीस हजार अंडर ट्रायल, अंडर ट्रायल कैदियों की ओर से, कैदियों की ओर से कि भाई उनके साथ मानवीय व्यवहार किया जाना चाहिए, वो बिना सजा के कैद में सिर्फ आरोप के आधार पर। तो कपिला हिंगोरानी एक केस दायर करती है जिसे हम कहते हैं हुसैन आरा, हुसैन आरा बनाम बिहार सरकार केस। हुसैन आरा बनाम बिहार सरकार, हुसैन आरा बनाम बिहार सरकार, 9 मार्च उन्नीस सौ उन्यासी। यह भारत की साथी फर्स्ट पीआईएल थी, फर्स्ट पीआईएल। इसमें छह के, जो हुसैन आरा खातून थी, ये भी एक अंडर ट्रायल या फिर ये कह सकते उन्हीं कैदियों में से एक थी। और चौंक जाओगे, अदालत किसकी थी? जज पीएन भगवती जी की अदालत थी। किसकी अदालत थी? जज पीएन भगवती की अदालत थी। इसलिए साथी पीएन भगवती को कहते ना, भारत में सबसे पहले पीआईएल किसने स्टार्ट की, तो याद रखिएगा जज पीएन भगवती, इन्हें भारत में पीआईएल का पिता कहा जाता है। भारत में पीआईएल का जनक या father of public interest litigation क्या कहा जाता है? भारत में पीआईएल का जनक या father of public interest litigation. और इसी वजह से कि पहली पीआईएल को दायर करने में किसका नाम था, किसका काम था? कपिला हिंगोरानी। इन्हें भारत में पीआईएल की माता कहा जाता है। भारत में पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन की माता, या आप ये कह सकते हैं mother of PIL in India, mother of PIL in India. अब दोनों क्वेश्चन क्लियर हो गए, अब दोनों क्वेश्चन क्लियर हो गए कि भारत में पीआईएल का, हालांकि जज कृष्णा अय्यर को भी साथ लिया जाता है, दोनों आए तो आप पीएन भगवती को टिक करना, क्योंकि एक बार प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जब पीएन भगवती जी की मृत्यु हुई थी तो भारत के राष्ट्रपति ने उनके उसमें 2013 में एक व्याख्यान दिया था, उसमें father of PIL PN Bhagwati को ही बताया था। तो वकील कपिला हिंगोरानी, इन्हें भारत में पीआईएल की माता, और साथ ही जज जिनकी अदालत में मुकदमा आया, जिन्होंने इसको स्वीकार किया, वो थे साथी। यहां से जो एक ये कह सकते हैं कि पीआईएल की भारत में शुरुआत होती है। और ये इसलिए भी क्योंकि इसका जो केस था वो कैदियों के पक्ष में गया, चालीस हजार कैदियों को छोड़ा गया, चालीस हजार कैदियों को छोड़ा गया। और उसके बाद तो आप ऐसा समझ लीजिए कि जो कपिला हिंगोरानी है, उन्होंने न जाने उसके बाद में कितने सारे मुकदमे सभी लोगों की ओर से इन लोगों ने दायर किए। देखो तुम्हारी कमेंट पढ़ के लग रहा है तुम्हें इंटरेस्ट नहीं है, तो मैं अपनी एनर्जी क्यों खराब करूं भैया, नहीं पढ़ना कोई बात नहीं, मैं छोड़ देता हूं। आप लोग खुश रहिए, आपका पढ़ने का मन नहीं है, बन लिया आप ऐसा ही जिस तरह के आप कमेंटबाजी में लगे हुए हो, दिख गए आपके ढंग, तुम में से बस कुछ नहीं कहना, ठीक है। चलिए बहुत धन्यवाद, thank you, क्योंकि तुम लोगों का पढ़ने का कोई मन ही नहीं है।
डेट पे लगे पड़े हो, तुम्हें क्लास नहीं हुई है, ये टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट है तुम इसकी इंपॉर्टेंस जानते भी नहीं हो। कोई व्यक्ति तुम्हें करा रहा है बिना कुछ छोड़े, नहीं तो दस क्लास लोगों ने कराई है पीआईएल पे, एक बार देखा ना और बता देना, एक एक क्वेश्चन का जवाब दोगे, मौका तो दो, तुम पता नहीं क्या कर रहे हो। हुसैन आरा खातून भी कह सकते हो, हुसैन आरा भी कह सकते हो। अब खातून या इसमें मौसी और बुआ तो तुम भी जोड़ सकते हो, इसमें मैं क्या बताऊं तुम्हें, हैं? चलिए यहां तक कोई दिक्कत? हुसैन आरा खातून बनाम बिहार सरकार, इस केस में कैदियों को छोड़ दिया गया। इसके बाद में जो अगला केस, जहां से जज पीएन भगवती जी ने इस लोकस स्टैंडी वाले पॉइंट को और बेहतरीन तरीके से समझाया, और इस केस में जज पीएन भगवती ने यह भी कहा कि कौन-कौन पीआईएल दायर कर सकते हैं या जो पीआईएल होती है वो किस तरीके से, उसमें उन्होंने बहुत सारी चीजें बताई। उन्होंने क्या बताई साथी? उन्होंने बहुत सारी चीजें इसमें बताई कि कौन-कौन व्यक्ति आप ये कह सकते हो कि इसमें दायर कर सकता है, कौन-कौन व्यक्ति इसमें दायर कर सकता है। और ये जो फर्टिलाइजर कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया वाला केस था, इसमें पीआईएल शब्द का पहली बार आधिकारिक प्रयोग किया गया था कृष्णा अय्यर जी के द्वारा। यह भी कृष्णा अय्यर जी का केस था। इसमें हालांकि पीएन भगवती साहब भी शामिल थे। तो आप ये कह सकते हैं शब्द का प्रथम प्रयोग, शब्द का प्रथम प्रयोग फर्टिलाइजर कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया वाले केस में। तो ये हमारा पहला। जो सेकंड केस हो जाता है वो हो जाता है साथी एसपी गुप्ता बनाम यूनियन ऑफ इंडिया केस, जो और भी महत्वपूर्ण केस था। इससे तो आप ये कह सकते हो यहां पर बीज बोया गया, पीआईएल का बीज, ठीक है, बोया गया, और यहां पर वो जो बीज था वो पनप के तैयार हो गया। एसपी गुप्ता बनाम भारत संघ या यूनियन ऑफ इंडिया केस 1981, इसे जज ट्रांसफर केस भी कहते हैं। क्या कहते हैं? जजेस ट्रांसफर केस, जजेस ट्रांसफर केस, जजेस ट्रांसफर केस। ये तीन चार केस हैं जहां से कॉलेजियम व्यवस्था की शुरुआत हुई है, कॉलेजियम व्यवस्था की शुरुआत, तो इसे साथी जजेस ट्रांसफर केस भी कहते हैं। यही वो तीन चार केस थे, फर्स्ट जज केस, सेकंड जज केस और थर्ड जज केस। ये वैसे देखोगे तो आई थिंक सेकंड जज केस में आएगा, जहां पर कॉलेजियम व्यवस्था की शुरुआत हुई है कि सुप्रीम कोर्ट में जो जज नियुक्त होते हैं वो कॉलेजियम के, कॉलेजियम की सिफारिशों पर होते हैं। एसपी गुप्ता केस में <coughs> जज पीएन भगवती जी के द्वारा, जज पीएन भगवती जी के द्वारा, जी के द्वारा आप ये कह सकते हो कि पीआईएल कौन दायर कर सकता है, कौन दायर कर सकता है, कर सकता है, इसके बारे में विस्तार पूर्वक, इसके बारे में विस्तार पूर्वक बताया, विस्तार पूर्वक उन्होंने समझाया। और उन्होंने यहां पर एक बात कही कि public spirited person, public spirited persons, इस वर्ड पे गौर करना, पब्लिक स्पिरिटेड पर्संस और ऑर्गेनाइजेशन, एनजीओ आदि जो होती है, लोक हित से प्रेरित व्यक्ति, लोक हित से प्रेरित व्यक्ति, लोक हित से प्रेरित व्यक्ति, जो व्यक्ति दुनिया में कोई सार्वजनिक हित चाहते हो या कोई पब्लिक इंटरेस्ट हो जिसका, तो लोक हित से प्रेरित व्यक्ति। लोक हित से प्रेरित व्यक्ति कौन होता है? जो स्वयं का स्वार्थ ना देखकर पूरी जनता के भलाई से जुड़ा होता है। तो एसपी गुप्ता बनाम भारत संघ केस जो था, यह भी साथी एक महत्वपूर्ण केस था, जहां पर आप ये कह सकते हो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का विस्तार हुआ साथी, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का अच्छे से विस्तार हुआ। अब एक बहुत अच्छी सी बात समझिएगा कि किन मामलों में पीआईएल दायर कर सकते हैं। तो यह बात है 1 दिसंबर 1988 की। कब की बात है? 1 दिसंबर 1988 की। जब पीआईएल के मामले बढ़ने लगे तो फर्जी पीआईएल आने लगी। वैसे पीआईएल लोक हित में दायर की जाती है, लोग अपने स्वास्थ्य, अपने स्वार्थ की पूर्ति के लिए, या आप ये कह सकते हैं कि लोग कंपनियों से या किसी के खिलाफ अपना बदला लेने के लिए वो लोग पीआईएल दायर करने लगे। तो इसने कुछ दिशा निर्देश दिए, कुछ सुप्रीम कोर्ट ने क्या दिए, दिशा निर्देश दिए कि पीआईएल किन मामलों में। तो इन्होंने कुल 10 मामले बताए। क्या बताए? 10 मामले। पहला मामला बंधुआ मजदूरी के मामलों में। यह तुमसे पूछा जाएगा पीआईएल किन मामलों में दायर की जा सकती है, किन मामलों में दायर नहीं की जा सकती। बंधुआ मजदूरी के मामलों में, उपेक्षित बच्चों के मामलों में, जहां पर श्रमिकों को न्यूनतम मजदूरी आदि ना मिली हो, या जितने भी कंपनी के वो श्रमिक हैं उन्हें उनका शोषण होता हो, या श्रम कानूनों का उल्लंघन। और इसमें व्यक्तिगत मामले नहीं आते, इसमें सामूहिक मामले आते हैं। चलिए याद रखिएगा, उपेक्षित बच्चे, बंधुआ मजदूरी के मामले, न्यूनतम मजदूरी का भुगतान आदि न करना, जेलों में प्रताड़ना के मामले, जेलों में प्रताड़ना के मामले, उसके अलावा या फिर जेल में चौदह साल पूरा करने के बाद रिहाई की मांग, जेल में मौत, जेल में मौत या जेल से किसी को दूसरी जेल में ट्रांसफर कराना है, या जहां पर स्पीडी ट्रायल कि भाई मामले में त्वरित सुनवाई की जाए। उसके अलावा उसके अलावा मामला दर्ज करने से इंकार, जैसे कुछ मामले हैं उसमें पुलिस ने मामला दर्ज करने से इंकार कर दिया है, पुलिस प्रताड़ित कर रही है, पुलिस हिरासत में मौत हो जाती है, इन सब के खिलाफ याचिका भी पीआईएल के तौर पर आप दायर कर सकते हो। महिलाओं पर अत्याचार जैसे दुल्हन का उत्पीड़न, दुल्हन को जलाने के मामले, रेप के मामले, हत्या, अपहरण आदि के खिलाफ भी याचिकाएं पीआईएल के तौर पर दायर की जा सकती हैं। अनुसूचित जाति और जनजाति रूप से पिछड़े वर्ग के व्यक्तियों से सह ग्रामीणों या पुलिस द्वारा द्वारा ग्रामीणों के उत्पीड़न, अगर एक गांव का कोई वर्ग, कोई समूह दूसरे व्यक्तियों को उत्पीड़न करता है तो उन मामलों में भी या पुलिस गांव वालों को उत्पीड़न करती है, पीआईएल दायर की जा सकती है। और सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट जो आता है, ये आठवां पॉइंट आता है कि किन मामलों में पीआईएल दायर की जा सकती है। पर्यावरण से जुड़े मामले, जहां पर पर्यावरण प्रदूषित हो रहा हो, जहां पर पारिस्थितिकी संतुलन, जैसे आपने देखा होगा कि कहीं पर एक मेट्रो प्रोजेक्ट आया और उस मेट्रो प्रोजेक्ट में एक लाख या दस हजार पेड़ काटे जाने हैं, दस हजार पेड़, तो इसके खिलाफ याचिका पीआईएल दायर की जा सकती है, की दायर की जाती है, दायर की जा सकती है। क्यों भैया, क्यों? क्योंकि इतने सारे पेड़ काटने पर पारिस्थितिक संतुलन बिगड़ जाएगा, इकोलॉजिकल बैलेंस गड़बड़ा जाएगा। दवाओं या खाने पीने में मिलावट, जैसे अक्सर आपने देखा होगा कि एक बार मैगी में आई थी बात, तो मैगी में मिलावट होती है, ग्लूटो ग्लूटामिन ज्यादा होता है, इसके खिलाफ पीआईएल दायर की गई थी जब नेस्ले की मैगी पर बैन लगा था। विरासत और संस्कृति का रखरखाव, जैसे मान लेता हूं ताजमहल का प्रदूषण, कि भाई जो मथुरा रिफाइनरी है वो ताजमहल को प्रदूषित कर रही है, या एमसी मेहता ने एक केस किया था जिसको ताज ट्रेपीजियम केस कहा गया था। इस केस में क्या था कि ताजमहल के 20 किलोमीटर के इलाके में किसी भी ईंट के भट्टे पर रोक लगा दी थी, ईंट के भट्टे पर रोक, क्योंकि ताजमहल हमारी विरासत है और उसका जो आसपास की परिस्थिति है वो उसे खराब कर रही है। प्राचीन वस्तुओं के रखरखाव से संबंधित, वन और वन्य जीवन और सार्वजनिक महत्व के अन्य मामलों से संबंधित याचिकाएं, यह भी पीआईएल के तौर पर दायर की जा सकती हैं। दंगा पीड़ितों की याचिकाएं, दंगा पीड़ितों की याचिकाएं और फैमिली पेंशन आदि से संबंधित याचिकाएं, फैमिली पेंशन आदि से संबंधित। तो ये दस ऐसी याचिकाएं होती हैं। फैमिली पेंशन में जैसे कोई बहुत ज्यादा गरीब परिवार है तो उसको पेंशन दिलाने आदि की याचिकाएं। अब समझिए, निम्न मामलों में 11 से 15, 11 से 15 जो पॉइंट है, 11 से लेकर जो 15 तक पॉइंट होंगे, निम्न मामलों में पीआईएल दायर नहीं की जा सकती। पीआईएल दायर नहीं की जा सकती। निम्न मामलों में पीआईएल दायर नहीं की जा सकती। मकान मालिक या किराएदार के मामले, मकान मालिक या किराएदार से संबंधित जो मामले होते हैं कि किसी ने किराया नहीं दिया या मकान मालिक ने घर से बाहर निकाल दिया। Service matter and those pertaining to pension and gratuity, सेवा मामले, जैसे आप रिटायर हुए, आपको पेंशन या जो जो रिटायरमेंट पे पैसा मिलता है वो नहीं मिला, तो उससे संबंधित भी आप पीआईएल दायर नहीं कर सकते। आपको केस दे सकता है, आपको सिचुएशन दे सकता है कि इन मामलों में पीआईएल दायर की जा सकती है, इनमें नहीं की जा सकती। इसी तरह केंद्रीय राज्य सरकार के विभाग और स्थानीय निकाय, अगर एक से दस ऊपर जो हमने पॉइंट पढ़े थे उनमें कोई सी बात नहीं आती, तो केंद्र सरकार या राज्य सरकार के विभाग आदि के खिलाफ भी आप शिकायत दर्ज नहीं कर सकते। चिकित्सा और अन्य शैक्षणिक संस्थान में प्रवेश, अब मैं कहूं मैं गरीब हूं, मुझे आईआईटी में एडमिशन चाहिए और मैं बारहवीं में पचास परसेंट नंबर आए, तो ऐसा भी पॉसिबल नहीं है। या मैं कहूं जी मैं अमीर हूं, मेरे साठ परसेंट नंबर आए, टेस्ट देना पड़ेगा, तो एडमिशन आदि से संबंधित भी ये प्रवेश से संबंधित पीआईएल दायर नहीं की जा सकती। उच्च न्यायालयों और अधीन, हां, लेकिन अगर यहीं पर रैगिंग के मामले हैं, किसके मामले? रैगिंग, तो रैगिंग से संबंधित दिशा निर्देश जारी कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट से पीआईएल दायर की जा सकती है, पीआईएल। या जो वो लोग मैनेजमेंट कोटा के तहत जो एक आपसे पैसे लेके एडमिशन करते हैं उसके विरुद्ध की जा सकती है। उच्च न्यायालय, हाई कोर्ट या जो सबऑर्डिनेट कोर्ट होते हैं उनमें जो मामले लंबित हैं उनकी जल्दी सुनवाई के लिए भी आप याचिकाएं पीआईएल के तौर पर दायर नहीं कर सकते। तो पीआईएल के कितने मामले बताए गए? दस पॉइंट बताए गए, और जिनमें पीआईएल दायर नहीं की जा सकती वो पांच पॉइंट। इन मामलों में साथ ही आप पीआईएल दायर नहीं कर सकते। अब क्वेश्चन आ जाता है सबसे पहले कि भाई पीआईएल कहां दायर की जा सकती है। ध्यान दीजिएगा, पीआईएल कहां दायर की जा सकती है, की जा सकती है। हालांकि इसकी कोर्ट फीस तो लगती है पचास रुपए, किन्हीं मामलों में कोर्ट उस फीस को माफ भी कर सकता है, यह कोर्ट के ऊपर है। पीआईएल कहां दायर की जा सकती है, तो सुनिए, सुप्रीम कोर्ट, उच्चतम न्यायालय, लिखिए पीआईएल कहां पर दायर की जा सकती है? उच्चतम न्यायालय में दायर की जा सकती है। अनुच्छेद 32 मौलिक अधिकारों का अतिक्रमण, उल्लंघन, हनन होने पर जो हमें राइट टू रेमेडी दिया गया है, राहत पाने का अधिकार अनुच्छेद 32 के तहत सीधे आपको किसी नीचे न्यायालय में जाने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल दायर कर सकते हैं। समझे मेरी बात? आप चाहें तो पहले हाई कोर्ट चले जाइए, आप पहले चाहें तो हाई कोर्ट चले जाइए। हाई कोर्ट में वही शक्ति अनुच्छेद 226 के तहत दी गई है। हाई कोर्ट में वही शक्ति अनुच्छेद 226, इसका जो रिट ज्यूरिसडिक्शन है, जिसमें रिट जारी करता है, वो सिर्फ मौलिक अधिकारों के हनन से संबंधित अनुच्छेद 14 से लेकर मौलिक अधिकारों के हनन से संबंधित मामलों में, यह मौलिक अधिकारों के हनन के अतिरिक्त भी, मौलिक अधिकारों के हनन के अतिरिक्त भी, हनन प्लस अतिरिक्त मामलों में भी यह रिट जारी कर सकता है। रिट जारी करने का अधिकार हाई कोर्ट को। हालांकि पीआईएल अब डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में वो जो 10 पॉइंट थे उनमें कुछ होता है तो आप दायर कर सकते हैं, हाई कोर्ट जा सकते हैं। तीसरा जो साथी पीआईएल आ सकती है, ये पीआईएल का जो स्वरूप है वो आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में दायर कर सकते हैं, या आप ये कह सकते हैं मजिस्ट्रेट के यहां पर दायर कर सकते हैं। जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हो सकता है वो जिला जज हो सकता है, जिला जज, जिला जज या डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट डीएम हो सकता है, एसडीएम के यहां पर आप दायर कर सकते हैं, या अन्य कोई कार्यपालक मजिस्ट्रेट, अन्य कोई कार्यपालक मजिस्ट्रेट सीआरपीसी 1973 की धारा 133 के तहत। धारा 133 में क्या है कि लोक न्यूसेंस को हटाना, अगर उसने खुद देख लिया है डीएम ने या मजिस्ट्रेट ने, या उसे पुलिस की रिपोर्ट प्राप्त हुई है, या किसी अन्य व्यक्ति ने उसके यहां पर शिकायत दी है, तो लोक न्यूसेंस को हटाना यह भी एक पीआईएल के तौर पर ही माना जाता है। धारा 133। तो जिले में अगर आप देखोगे तो कहां पर हो सकती है, ये हो जाती है साथी आपकी धारा 133 सीआरपीसी, डीएम, एसडीएम या अन्य। उच्च न्यायालय की बात करेंगे अनुच्छेद 226 मौलिक अधिकारों के हनन पर। उच्चतम न्यायालय की बात करेंगे तो अनुच्छेद 32 के तहत सीधे सुप्रीम कोर्ट में। कौन दायर कर सकता है, कौन दायर कर सकता है पीआईएल, कौन दायर कर सकता है? और ये सब 2017 में क्वेश्चन आए, जब कराऊंगा तो आपकी आंख से खुल जाएंगी। पीआईएल कौन दायर कर सकता है? कोई व्यक्ति, अथवा संगठन, व्यक्ति भी कर सकता है, संगठन भी कर सकता है, इंडिविजुअल भी आप कर सकते हो, इंडिविजुअल भी आप कर सकते हो, और कोई एनजीओ या अन्य ऑर्गेनाइजेशन आदि भी, लेकिन लोक हित से प्रेरित होने चाहिए, इन पब्लिक इंटरेस्ट। ऐसा नहीं कि वो स्वार्थ के लिए, लोक हित से प्रेरित। ऐसा एक याद रखिएगा, एक मामला आया था सुभाष कुमार बनाम बिहार सरकार, इसमें राइट टू हेल्दी एनवायरनमेंट, स्वस्थ पर्यावरण का अधिकार के साथ साथ सुभाष कुमार बनाम बिहार सरकार, बिहार सरकार, इसमें पीआईएल को खारिज कर दिया था। पीआईएल खारिज, कई मामले हैं बिहार सरकार और सुभाष कुमार के बीच में, पीआईएल खारिज कर दी थी। कहा था कि इसमें आपका व्यक्तिगत फायदा है, व्यक्तिगत फायदा, या आप ये कह सकते हैं कि ये स्वार्थ पर आधारित है। स्वार्थ पर आधारित होने का आरोप लगाकर एक मामले में पीआईएल को खारिज कर दिया था सुभाष। और ये मृतक आश्रित में केस आया है। ये केस किसमें आया है? मृतक आश्रित के पेपर में। व्यक्तिगत संगठन सेकंड, न्यायालय स्वतः संज्ञान ले सकता है। न्यायालय स्वतः संज्ञान, न्यायालय स्वतः संज्ञान सुओ मोटो पर भी न्यायालय जो है साथी, वो सुओ मोटो मतलब उसने किसी रिपोर्ट में देखा या उसने किसी पेपर या न्यूज रिपोर्ट में उसने देखा कि कोई मामला है जो पूरी लोकहित से जुड़ा हुआ है, तो वो स्वतः संज्ञान लेकर भी एक कमेटी आदि की स्थापना कर सकता है पूरी जांच करने के लिए, और फिर उस पर अपना दिशा निर्देश फैसला देता है। तो याद रखिएगा, न्यायालय स्वतः संज्ञान भी ले सकता है, न्यायालय स्वतः संज्ञान भी ले सकता है। तीसरा आ जाता है साथी, किसी के पत्र, किसी के भेजे पत्र, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट को कोई पत्र भेजता है, किसी के भेजे पत्र आदि को भी, पत्र आदि को भी, किसी के भेजे पत्र आदि को भी पीआईएल में बदला जा सकता है, बदला जा सकता है। ठीक है। फिर कोर्ट क्या करता है कि एक अमीकस क्योरी, न्यायालय का मित्र, एक सीनियर वकील को नियुक्त कर देता है जो उस मामले में कोर्ट की सहायता करता है। और चौथा पॉइंट क्या है साथी, कोई प्राइवेट याचिका दायर की गई थी व्यक्तिगत फायदे के लिए, प्राइवेट याचिका, और सुप्रीम कोर्ट को लगता है नहीं जी वो तो उसमें लोक हित भी जुड़ा हुआ है, तो प्राइवेट याचिका को भी पीआईएल में बदला जा सकता है, प्राइवेट याचिका को भी पीआईएल में बदला जा सकता है। ये चारों चीज समझ में आई। पहला हमने पढ़ा पीआईएल किन मामलों में दायर की जा सकती है, पीआईएल कहां दायर की जा सकती है, सीधे उच्च न्यायालय, हाई कोर्ट या जिला में।
कौन दायर कर सकता है? व्यक्ति या संगठन जो कि लोक हित से प्रेरित, अगर उसमें स्वार्थ होता है तो उसे खारिज कर दिया जाता है। सेकंड चीज, न्यायालय स्वतः संज्ञान भी ले सकता है। किसी के भेजे पत्र आदि को भी पीआईएल में बदला जा सकता है। यह याद रखिएगा साथी, इन स्पेशल केस में जो प्राइवेट याचिका होती है उनको भी पीआईएल में बदला जा सकता है। जो प्राइवेट याचिका होती है उन्हें भी साथी पीआईएल में बदला जा सकता है। यह बात आपकी समझ में आई? पीआईएल में बदला जा सकता है। यह बात थोड़ा सा अपने दिमाग में रख लीजिएगा कि जरूरी नहीं है, बिल्कुल सही, किसी प्राइवेट को भी हम लोग उसमें बदल सकते हैं। बिल्कुल सही भैया। दूसरी बात, एक तरीके से इसमें जो है ना पार्टिसिपेटरी ज्यूरिसडिक्शन होता है। पारिसी, पार्टिसिपेटरी ज्यूरिसडिक्शन, इस वर्ड को समझिएगा, पार्टिसिपेटरी ज्यूरिसडिक्शन अर्थात लोक न्याय के संबंध में, लोक न्याय के संबंध में जज, लोक न्याय के संबंध में जज पार्टिसिपेट करते हैं, जज भाग लेना चाहते हैं, जज भाग लेकर, भाग लेकर न्याय करते हैं। कहने का अर्थ है कि अगर कोई पब्लिक जस्टिस से जुड़ी चीज होती है तो ये पार्टिसिपेटरी ज्यूरिसडिक्शन सहभागी, सहभागी अधिकारिता भी कह सकते हो इसको। इसमें क्या होता है कि जज भी उस मामले में एक तरीके से भाग लेते हैं और इसीलिए पीआईएल को कोऑपरेटिव लिटिगेशन भी कहा जाता है। इसमें एक पक्ष के, एक पक्ष की जो सोच होती है सिर्फ उसी को ध्यान में नहीं दिया जाता, सभी को सहकारी, सहकारिता, सहकारी याचिका। इसमें क्या होता है, कोऑपरेटिव अर्थात सभी एक दूसरे से कोऑपरेशन करके, जिसमें जज, वकील, समाज आदि सभी मिलकर किसी चीज का समाधान ढूंढते हैं, तो इसे आप कोऑपरेटिव लिटिगेशन, ये पीयूसीएल केस में बात कही गई थी, पब्लिक बनाम यूनियन ऑफ इंडिया केस में। ये पीयूसीएल बनाम Union of India, People's Union for Democratic Rights, PUDR वाले में, पीयूडीआर बनाम यूनियन ऑफ इंडिया केस में ये बात कही गई थी कि ये कोऑपरेटिव लिटिगेशन या सहकारिता याचिका है जिसमें सभी लोग मिलकर जज इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, ना कि अपना मत थोपते हैं, और फिर कोई एक लोकहित का, लोकहित से जुड़े प्रश्न का समाधान निकाला जाता है या उस समस्या का कोई सॉल्यूशन निकाला जाता है, उस समस्या का कोई सॉल्यूशन निकाला जाता है।
यहां तक किसी प्रकार की दिक्कत? कौन दायर कर सकता है, कहां दायर कर सकता है, किन मामलों में दायर की जाती है, पहला क्वेश्चन कौन सा था, माता कौन है, पिता कौन है, यह पूरी की पूरी जानकारी आपको आ गई। यह पूरी की पूरी जानकारी। मेरे पास 44 क्वेश्चन है, लेकिन उससे पहले मैं पीआईएल से जुड़े आपको कुछ महत्वपूर्ण केस कराना चाहता हूं। पीआईएल से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण केस, पीआईएल से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण केस बताइए, करें तो लिख लिए। पीआईएल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण वाद, पीआईएल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण वाद और लिखते रहना। मैं कम से कम ये 20 से 25 वाद होंगे महत्वपूर्ण वाद, और फिर मैं केस शुरू करूंगा, फिर मैं क्वेश्चन शुरू करूंगा। इसके बाद में पीआईएल रिवाइज कर लेना। क्वेश्चन आएंगे तीन साढ़े सात नंबर के, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। पिछली बार भी आए थे, कोई पेपर कहीं भी। पहला जाता है बंधुआ मुक्ति मोर्चा, बंधुआ मुक्ति मोर्चा, बंधुआ मुक्ति मोर्चा बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, बनाम यूनियन ऑफ इंडिया। इसमें साथी बाल मजदूरी से संबंधित पीआईएल थी, बॉन्डेड लेबर, बाल मजदूरी, बंधुआ मजदूरी से संबंधित। किससे संबंधित? बाल मजदूरी, बंधुआ मजदूरी से संबंधित ये याचिका दायर की गई थी कि इसको खत्म कराया जाए। जो कारपेट इंडस्ट्री होती है, जो उत्तर प्रदेश में मिर्जापुर मंडल में भदोही आदि जो डिस्ट्रिक्ट है, वहां पर कालीन उद्योग, कालीन भैया याद है ना मिर्जापुर, तो उससे संबंधित ये केस था, उससे संबंधित ये केस था। इसी में साथी एक बाल मजदूरी अधिनियम 1986 पारित हुआ। इसी के प्रभाव से बाल मजदूरी अधिनियम 1986 पा, पा, पास हुआ। क्या हुआ? बाल मजदूरी अधिनियम 1986। आगे आ जाता है साथी, यह बहुत इंपॉर्टेंट केस है, एमसी मेहता बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, एमसी मेहता बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, ये 1987। एमसी मेहता में कंफ्यूज मत होना, साल को याद रखना, इसने बहुत सारे केस किए। एक बार क्वेश्चन पूछी भी गया था 2017 में कि एमसी मेहता क्या है? पर्यावरणविद हैं। इन्होंने ही दिल्ली में जो पहले फैक्ट्री हुआ करती थी ना, 20,000 फैक्ट्री, इन्होंने बंद कराई थी वो 20,000 फैक्ट्री जो थी। समझे मेरी बात? बिल्कुल सही। एमसी मेहता बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, इसको oleum gas leak, oleum gas leak case भी कहते हैं। क्या लिखा? ओलियम गैस लीक केस भी कहते हैं, श्री राम फूड केस भी कहते हैं, फूड फैक्ट्री केस भी कहते हैं।
ओलियम गैस होती है भैया, ये ओलियम गैस लीक हो गई थी श्रीराम फूड फैक्ट्री से। और यहीं पर ये बहुत इंपॉर्टेंट, इसी केस में सुप्रीम कोर्ट ने एब्सोल्यूट लायबिलिटी का कॉन्सेप्ट लेकर आए। एब्सोल्यूट लायबिलिटी, पूर्ण दायित्व। पूर्ण दायित्व में क्या होता है, बेशक आपके यहां से, आपकी फैक्ट्री से गैस जो लीक हुई है वो एक्सीडेंट से हुई है। सुन लो, लिखो कि बेशक आपकी फैक्ट्री से, आपकी जगह पर जो दुर्घटना से गैस लीक हुई है, लेकिन फिर भी आपका पूरा दायित्व है, आपको जुर्माना भरना पड़ेगा। बेशक जो गैस लीक हुई है वो दुर्घटना की वजह से हुई है, लेकिन फिर भी आपको पूरा जुर्माना भरना पड़ेगा। इसे अपनी कॉपी में लिख लेना, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। क्या पूछेगा, पर्यावरण मामलों में पूर्ण दायित्व का सिद्धांत सुप्रीम कोर्ट ने किस केस में दिया? The principle of absolute liability was pronounced in which case? MC Mehta बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, बंधुआ मुक्ति मोर्चा, एमसी मेहता बनाम कमलनाथ, एमसी मेहता बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, गंगा नदी वाला केस। तो बहुत अच्छे से याद रखिएगा, टोटल रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है जब बेशक वो किसी भी तरीके से हुई हो, चाहे वो दुर्घटना से गैस लीक हुई हो या किसी अन्य कारण से। तो ओलियम गैस लीक केस, जिसे श्रीराम फूड फैक्ट्री केस भी कहते हैं, पूर्ण दायित्व का सिद्धांत। किसका सिद्धांत साथी? पूर्ण दायित्व का सिद्धांत यहां पर लेकर आए थे। किसका सिद्धांत? पूर्ण दायित्व का सिद्धांत यहां पर आया है। यह आपकी खोपड़ी में कुछ चीजें आई, मुझे लग ना रहा कि तुम्हारे दिमाग में कोई बात घुस रही है, जल्दी बताओ। चलिए, मुझे लग ना रहा तुम्हारे दिमाग में कोई दिक्कत घुस रही है। तीसरा लिखो, एमसी मेहता बनाम कमलनाथ केस। कमलनाथ है ना ये मध्य प्रदेश का पूर्व मुख्यमंत्री, एक मंत्री भी रहा था। फिर एमसी मेहता, इसे भी ना छोड़ा, एमसी मेहता बनाम कमलनाथ। अब कमलनाथ ने क्या हुआ, जब ये मंत्री था, उन्नीस सौ सत्तानवे का केस है, स्पेन मोटल केस। तो इसकी साठगांठ थी जो ये बड़े बड़े उद्योगपति होते हैं। तो हिमाचल प्रदेश में ब्यास नदी पर इस होटल को, ब्यास नदी पर इस, इस कंपनी को होटल बनाने की आजादी दे दी, और ब्यास नदी जहां से बहती थी उस वहां पर बम विस्फोट करके उसके मार्ग को बदलने की, कि नदी के बीच में होटल बनाएंगे। अब भैया एमसी मेहता को यह बात पता चली, ये तो इन्हीं मामलों के लिए जाने जाते थे पीआईएल दायर करने के लिए। इन्होंने पीआईएल दायर कर दी, मामला कोर्ट में पहुंचा, सुप्रीम कोर्ट ने, और यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल।
पब्लिक ट्रस्ट डॉक्ट्राइन या डॉक्ट्राइन ऑफ पब्लिक ट्रस्ट, यह प्रतिपादित की सुप्रीम कोर्ट ने। इस पब्लिक ट्रस्ट डॉक्ट्राइन का अर्थ होता है कि देश के जितने भी प्राकृतिक संसाधन हैं, देश के प्राकृतिक संसाधनों की रखवाली, संसाधनों का रखरखाव, रखरखाव या जो उनका गार्डियन है वो भारत सरकार है। क्या है? भारत सरकार। या ये कह सकते हैं सरकार जो होती है, स्टेट जो होता है, जो राज्य होता है, स्टेट का यहां पे अर्थ होता है गवर्नमेंट, चाहे वो केंद्र की हो राज्य की हो, कि जो प्राकृतिक संसाधन आदि है इनके रखरखाव की जिम्मेदारी किसकी है? राज्य की है, गवर्नमेंट की है, सरकार की है। और सरकार अपनी जिम्मेदारी से पल्ला नहीं झाड़ पाती। इस केस में ये होटल वाले ब्यास नदी के रास्ते को बदल दे रहे थे और ब्यास नदी इनके बाप की या कमलनाथ के फूफा की तो है नहीं, तो उसको प्रोटेक्ट करना, उसका संरक्षण करना यह राज्य सरकार की जिम्मेदारी है, या मतलब स्टेट की जिम्मेदारी है। किसकी जिम्मेदारी है? स्टेट की जिम्मेदारी है। समझ रहे हैं मेरी बात? It is the duty of the state to protect the environment, lakes and public heritage. तुम जनता का जो ट्रस्ट वो सरकार में है, उनकी जिम्मेदारी है। तो बहुत अच्छे से याद रखिएगा, पब्लिक ट्रस्ट डॉक्ट्राइन ये कौन से केस में? एमसी मेहता बनाम कमलनाथ। और एब्सोल्यूट लायबिलिटी, पूर्ण दायित्व किसमें आया? तो याद बताइएगा साथी, ये किसका जाएगा? ये आपका एमसी मेहता बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, एमसी मेहता बनाम यूनियन ऑफ इंडिया। यहां तक आपको किसी को कोई दिक्कत? यस या नो में बताइए। यहां तक किसी को कोई दिक्कत? ये दोनों अच्छे से याद कर लोगे, कोई परेशानी नहीं आएगी। चलिए चौथा आ जाता है, चौथा आ जाता है सुनील बत्रा बनाम दिल्ली प्रशासन। सुनील बत्रा तुरंत तुरंत करता हूं, बनाम दिल्ली प्रशासन, सुनील बत्रा बनाम दिल्ली प्रशासन। लिखिए सुनील बत्रा बनाम दिल्ली प्रशासन, प्रेम शंकर शुक्ला बनाम दिल्ली प्रशासन, प्रेम शंकर शुक्ला बनाम Union of India versus Union of India, ये दोनों केस। तीसरा जाता है साथी पीयूडीआर, पीयूडीआर बनाम Union of India, PUDR public Union for Democratic Right बनाम यूनियन ऑफ इंडिया।
ये जो केस था ये जेल या कैदियों के कैदियों के अधिकारों से संबंधित था, राइट्स ऑफ प्रिजनर्स। ऐसा ये केस शीला बारसे का भी है, Sheila Barse case, same to same case, Maharashtra की जेल में महिला कैदी, उनके साथ अत्याचार आदि से जुड़ा हुआ है। प्रेम शंकर शुक्ला, हथकड़ी लगाना अमानवीय, हथकड़ी लगाना अमानवीय, अगर भागने आदि का डर ना हो, यह बात प्रेम शंकर शुक्ला। इसमें बेगार और बंधुआ मजदूरी को, बेगार व बंधुआ मजदूरी से संबंधित, बेगार व बंधुआ मजदूरी। तो सुनील बत्रा बनाम दिल्ली प्रशासन, सुनील बत्रा बनाम दिल्ली प्रशासन, बिल्कुल सही, लिख लीजिए इन्हें। प्रेम शंकर शुक्ला 1978 का केस था, ये शीला बारसे केस उन्नीस सौ तिरासी का है, और पीयूडीआर वाला जो केस है ये उन्नीस सौ बयासी के आसपास का केस है। चलिए, तो सुनील बत्रा बनाम दिल्ली प्रशासन किससे संबंधित है? कैदियों के अधिकार। ऐसा ही शीला बारसे बनाम महाराष्ट्र राज्य वाला भी केस है। प्रेम शंकर शुक्ला, हथकड़ी अमानवीय, हथकड़ी अमानवीय, पीडीएफ तो मैं दूंगा ही। पीयूडीआर बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, बेगार और बंधुआ मजदूरी, बेगार और बंधुआ मजदूरी। Most important case Upendra Bakshi बनाम यूपी सरकार। उपेंद्र, जो उपेंद्र बख्शी हैं, ये भी एक साथी आर्ट, ये पीआईएल एक्टिविस्ट है। उपेंद्र बख्शी, देखो पीआई अलग होती है, आरटीआई अलग होती है। उपेंद्र बख्शी बनाम स्टेट ऑफ यूपी या उत्तर प्रदेश राज्य, इस केस में जो आगरा महिला, आगरा में महिला, आगरा में जो महिला होती है उनके लिए जो कुछ केंद्र आदि होते हैं, जैसे वुमेन हॉस्टल आदि नहीं होते जो सरकार आदि चलाती है, महिला संरक्षण केंद्र जिनको बोलते हैं, आगरा प्रोटेक्शन होम, महिला संरक्षण केंद्र, महिला संरक्षण केंद्र आदि की अमानवीय कंडीशन से संबंधित, अमानवीय कंडीशंस से संबंधित ये उपेंद्र बख्शी केस था कि जो आगरा का प्रोटेक्टिव होम है वहां पर बहुत ज्यादा अमानवीय कंडीशंस है। कैसी है साथी? अमानवीय कंडीशंस है। समझे मेरी बात? चलिए आगे आ जाते Olga Tellis case, Olga Tellis case, Olga Tellis बनाम महाराष्ट्र राज्य। इस केस में right to livelihood, right to livelihood, right to livelihood, right to livelihood का मतलब है जीवन यापन का अधिकार, जीवन यापन का अधिकार, जीवन यापन का अधिकार, स्ट्रीट वेंडर केस भी कहते हैं इसको, जो महाराष्ट्र मुंबई की सड़कों पर रोड पर ठेली लगाने वाले थे उनसे संबंधित केस था। ऐसा ही केस दिल्ली में एक सौदान सिंह केस भी है, सौदान सिंह केस, सौदान सिंह केस भी जो ये रेहड़ी खोमचे वाले होते हैं इनके अधिकारों से संबंधित है। उपेंद्र बख्शी, महिला संरक्षण केंद्र में महिलाओं को बख्श दो, वहां से याद कर लेना। ओल्गा, ओला वाले जो ड्राइवर होते हैं वो गाड़ी चलाकर जीवन यापन करते हैं, तो राइट टू लिवलीहुड ऐसे याद कर सकते हो। देखो ट्रिक बता रहा हूं। प्रेम, कैदियों को प्रेम से रखो, हथकड़ी मत लगाओ। पीयूडीआर, पीयूडीआर, जब जैसे तुमने कहीं पर काम किया और तुम पे बेगार बिना पैसे के काम कराया तो तुम्हें पुदीना और धनिया दिया। कहते हैं ना कि तुम्हें उसके काम के बदले क्या मिला, जैसे मैं कहता हूं घंटा मिला, तो तुम याद करना पुदीना मिला। क्या मिला? पुदीना, PUDINA, PUDR, तो वहां से याद कर लेना बेगार और बंधुआ मजदूरी से संबंधित है। प्रेम से हथकड़ी। सुनील बत्रा बनाम दिल्ली प्रशासन। सुनील शेट्टी याद है, कई फिल्मों में सुनील शेट्टी को बहुत धोया जाता था, याद है ना, बलवान फिल्म में उसे जेल में लिटा लिटा के मारा जाता था। कैदियों के हथियार अधिकार। एमसी मेहता बनाम Kamalnath, Spain motel case, public trust, कमल के फूल पर आजकल पब्लिक का बहुत ट्रस्ट है। अरे भाजपा पर, कमल के फूल पर पब्लिक का बहुत ज्यादा ट्रस्ट है। देखो ये तो मैं मैंने ट्रिक से याद करा दिए। बंधुआ मजदूरी, बाल मजदूरी एक्ट आया बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, बंधुआ मुक्ति मोर्चा केस, बंधुआ मुक्ति मोर्चा केस 1984 का, 1984 का, तो यहां पे बंधुआ मजदूरी, बाल मजदूरी। यहां पर आ जाता है एमसी मेहता, सिंपल वाला जो है 1987, ओलियम गैस, ओलियम गैस, तो इसको कैसे याद करोगे? गैस क्या होती है? ऊपर से आती है, ऊपर को जाती है, मेहे मेहे माने बारिश भी कहां से आती है? ऊपर से, वहां से भी कुछ याद कर सकते हो। पूर्ण दायित्व, चलिए मेहता जी का पूर्ण दायित्व। अब यहां पर तुम लोगों को कोई दिक्कत नहीं होने वाली। ओला राइट टू लिवलीहुड हो गए नहीं हो गए? राइट टू लिवलीहुड कितने हो गए? 8, 20 से कर लेते हैं। कितने कर लेते हैं? 20 से केस कर लेते हैं। नौवा आ जाता है ओल्गा टेलिस वाला हो गया, ओल्गा टेलिस वाला हो गया, 9-10 कर लेते हैं, है तो ये बहुत ज्यादा। आगे आ जाते हैं साथी, एमसी मेहता बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, एमसी मेहता बनाम यूनियन ऑफ इंडिया। मैंने क्या कहा था? मेहता जी को छोड़ोगे नहीं तुम, मेहता जी तुम्हें नहीं छोड़ने के। सुप्रीम कोर्ट भी एक बार को परेशान हो गया था, मेहता जी हर बार आ जाते हैं। Taj trapezium case.
Taj trapezium case, Taj trapezium case, जिसमें ताजमहल के आसपास 20 किलोमीटर के इलाके में सब कुछ बंद, सब कुछ मतलब जो ये गैस एस की फैक्ट्री थी, फैक्ट्री कह रहा हूं ये वाला जो ईंट के भट्टे थे, ये बंद। डी के बसु केस बहुत इंपॉर्टेंट केस है, डी के बसु केस, अरेस्ट संबंधी प्रक्रिया, अरेस्ट संबंधी प्रक्रिया। मैं जब सीआरपीसी पढ़ाऊंगा तो तब जब हम अरेस्ट करने जाएंगे, जब तुम दरोगा बन जाओगे, अरेस्ट करने जाओगे, तो इस प्रक्रिया का पालन करना। DK Basu case, DK Basu case, DK Basu case, Vishakha guidelines, Vishakha बनाम राजस्थान सरकार, विशाखा बनाम राजस्थान सरकार। ये देखो राजस्थान एसआई में भी आया दो तीन दिन पहले, ये मृतक आश्रित में भी आया, 2017 में भी आया, पीसीएस आईएएस में भी आता रहता है। बनाम राजस्थान सरकार 1997, इस केस में साथी कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न, कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न, महिलाओं के यौन उत्पीड़न से संबंधित गाइडलाइंस इन्होंने जारी की थी। फिर 2000 में, 2013 में sexual harassment of women at work place, at work place 2013 में फिर एक्ट भी आ जाता है। तो विशाखा बनाम राजस्थान सरकार, डीके बसु का जो मामला था यह भी उन्नीस सौ सत्तानवे का मामला था, जिसमें अरेस्ट संबंधी प्रक्रिया, अरेस्ट संबंधी प्रक्रिया, अब बस बहुत हो गए भाग के, अब तुम्हें अरेस्ट कर लेंगे, अरेस्ट, अब तुम बस कर लो, अरेस्ट कर दिया अब तुम्हें। एमसी मेहता ताज ट्रेपीजियम केस और विशाखा बनाम राजस्थान सरकार, कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न, कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न। आगे आ जाता है एमसी मेहता बनाम यूनियन ऑफ इंडिया 1988, एमसी मेहता बनाम यूनियन ऑफ इंडिया 1988, कानपुर गंगा नदी प्रदूषण केस, गंगा नदी प्रदूषण केस, गंगा नदी प्रदूषण केस, गंगा नदी प्रदूषण केस। समझे मेरी बात? चलिए बिल्कुल सही। <coughs> वेलोर सिटीजन, ये मैं आपको एनवायरमेंट वाले में भी पढ़ा चुका हूं। Vellore citizen case, sustainable development, सतत विकास से संबंधित, कि सरकार को विकास ऐसा करना चाहिए कि, कि फ्यूचर के लिए भी कुछ बच जाए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, यह सतत विकास से संबंधित था। तो नाम से पढ़ने से लग रहा वेल्लोर कि बहुत ही अंग्रेजी का बढ़िया नाम है, सतत विकास सस्टेनेबल। एमसी मेहता केस उन्नीस सौ सतासी ओलियम गैस, उन्नीस सौ अट्ठासी गंगा नदी, उन्नीस सौ सत्तानवे कमलनाथ, समझे मेरी बात, उन्नीस सौ सत्तानवे ही ताज ट्रेपीजियम, डीके बसु अरेस्ट संबंधी प्रक्रिया, विशाखा बनाम राजस्थान सरकार, कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न, कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न, समझ रहे हैं मेरी बात, कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही भैया, बिल्कुल सही। पीयूसीएल बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, पीयूसीएल बनाम यूनियन ऑफ इंडिया उन्नीस सौ सत्तानवे, right to food, right to food, right to food, मध्यान्ह भोजन योजना है ना, mid day meal, mid day meal, ये इसी से संबंधित है। एसपी गुप्ता बनाम, एक वो पहले वाला था एसपी गुप्ता का भी, ये दूसरा है, बनाम यूनियन ऑफ इंडिया उन्नीस सौ सत्तानवे। इसमें बार काउंसिल जो होती है, बार काउंसिल होती है वकीलों की संस्थाएं, तो ये भी साथ ही लोकस स्टैंडी इनका क्लियर किया गया। ये भी किन्हीं मामलों में वाद दायर कर सकती हैं, ये भी किन्हीं मामलों में वाद दायर कर सकती हैं, ये भी किन्हीं मामलों में वाद दायर कर सकती हैं। क्या कर सकती है साथी? वाद दायर कर सकती हैं। चलिए बिल्कुल सही, आगे आ जाते हैं। रूरल लिटिगेशन, एक रूरल लिटिगेशन करके एक संस्था है, रूरल लिटिगेशन एंड एवं पर्यावरण केंद्र, एनवायरमेंट केंद्र। इस संस्था का जो केस था वो उत्तराखंड में, उत्तराखंड के नैनीताल आदि में जो झील आदि हैं उनके प्रदूषण से संबंधित था, झील आदि के प्रदूषण से संबंधित। तो PUCL right to food, SP Gupta bar council, rural litigation एवं पर्यावरण केंद्र, ये उत्तराखंड से संबंधित था। किससे संबंधित था साथी? उत्तराखंड से संबंधित था। चलिए इसमें एक लिख लीजिए, लास्ट परमानंद कटारा, और अब करेंगे क्वेश्चंस।
परमानंद कटारा केस, परमानंद कटारा, इसमें आ जाता है दुर्घटना में घायल व्यक्ति की मदद, दुर्घटना में घायल को उपचार का अधिकार, घायल को उपचार आदि का अधिकार है। कोई व्यक्ति अगर उसे, कोई घायल व्यक्ति है, कोई व्यक्ति वहां से गुजर रहा था, अगर आप उसे उठा के हॉस्पिटल पहुंचा देते हो तो आपके ऊपर कोई केस दर्ज नहीं किया जाएगा। इन केसों को एक बार और बता देता हूं, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। बंधुआ मुक्ति मोर्चा बाल मजदूरी, एनसी मेहता केस उन्नीस सौ सतासी का पूर्ण दायित्व ओलियम गैस लीक, कमलनाथ वाला पब्लिक ट्रस्ट डॉक्ट्राइन, प्राकृतिक संसाधन का मैनेजमेंट सरकार के हाथ में होता है, किसी एक व्यक्ति के फायदे के लिए उनको नुकसान नहीं पहुंचाया जा सकता। सुनील बत्रा कैदियों के अधिकार, शीला बारसे केस भी है। प्रेम शंकर शुक्ला हथकड़ी, पीयूडीआर बेगार व बंधुआ मजदूरी, उपेंद्र बख्शी आगरा महिला संरक्षण केंद्र से संबंधित, ओल्गा टेलिस जीवन यापन, एनसी मेहता बनाम यूनियन ऑफ इंडिया उन्नीस सौ सत्तानवे, ताज ट्रेपिजियम उन्नीस सौ अट्ठासी गंगा नदी प्रदूषण, डीके बसु अरेस्ट संबंधी प्रक्रिया, विशाखा गाइडलाइंस कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न, PUCL versus Union of India right to food, SP Gupta bar council, rural litigation पर्यावरण केंद्र उत्तराखंड, परमानंद कटारा दुर्घटना में घायल को उपचार। अब सब लोग क्वेश्चन करने के लिए तैयार हो। एनसी मेहता बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, गंगा नदी वेल्लोर सिटीजन, सतत विकास सस्टेनेबल डेवलपमेंट। उल्टा हो गया, पंद्रह सत्रह हो गए होंगे, दो इधर भी। चलिए अब सबसे पहले आपको बताना है पीआईएल की फुल फॉर्म क्या है। इसके बाहर पीआईएल से क्वेश्चन नहीं आएंगे, जो कराए वो, और चौवालीस क्वेश्चन ये है, एक भी क्वेश्चन इससे तुम्हारा बाहर नहीं जाएगा। बस तुम लोग अब उत्तर देने पर तैयार रहना, समझे? तुम्हारे क्वेश्चन इससे बाहर नहीं जाएंगे, दो हज़ार सत्रह के लगा लो, कभी के लगा लो। हालांकि दो हज़ार सत्रह वाले क्वेश्चन नहीं है, ये नए क्वेश्चन है, फिर भी देखते हैं आप लोग उत्तर देते हो नहीं देते हो। बिल्कुल सही। किस किसने नोट्स बनाए ये बताइए, किस किसने नोट्स बनाए? सब लोग एक बार फिर से शेयर कर देना इस मेहनत के नाम। सब लोग बच्चा एक बार फिर से शेयर कर देना। जोरवाल जो गलत कमेंट कर रहे हैं बेटा उन्हें करने दो, उनकी जिंदगी में कुछ नहीं होने वाला, तुम क्यों परेशान हो रहे हो? अरे कुत्ता भौंकता है तो तुम भी भौंकते हो क्या उसके साथ? वो उसकी इतनी ही है, वो भौंकेगा ही, भौंकने दो यार, क्यों किसी को जाने दो। एक कह रहा है कोर्स पूरा, बेटा जितना मैं कराता हूं और तूने कर लिया ना, जितना कराया है दो दो बार।
बस रहने दे, मैं तुम्हें क्या बोलूं बाबू, ऊपर ऊपर से कराना होता ना तो जैसे तुम पागल बनते हो मैं पागल ही बनाता रहता। जो ऐसा ही बनाने का कंटेंट दिया, लेकिन तुम्हारे बस की नहीं है कंटेंट की पहचान करना। हीरे की पहचान जौहरी को होती है, गधे को नहीं होती। समझे मेरी बात? चलिए बहुत बढ़िया। पीआईएल की फुल फॉर्म देखो, पीआईएल को सोशल एक्शन लिटिगेशन भी कहते हैं, इनमें ज्यादा अंतर नहीं है। सोशल एक्शन लिटिगेशन, सामाजिक कार्यवाही याचिका। तो याद रखिएगा यहां पर जो पीआईएल की फुल फॉर्म है वो है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन या जनहित याचिका। क्या किसी कानून में परिभाषित है? बिल्कुल नहीं, यह किसी कानून परिभाषित नहीं है। यह तो जुडिशियल एक्टिविज्म, न्यायिक प्रक्रिया का, न्यायिक सक्रियता का एक परिणाम है। बहुत अच्छी पीडीएफ भी दूंगा बच्चा। अरे मैं तुम्हारा पेपर भी दे के आऊंगा, तुम सरकार से परमिशन ले आओ कि मेरा पेपर विवेक सर देंगे। पीडीएफ तो बहुत छोटी चीज है, तुम लेके आओ सरकार से, कोई बात नहीं, लेके आओ। भारत में पीआईएल किसने स्टार्ट की? किसने? न्यायमूर्ति Ray, PN Bhagwati, chief justice S H Kapadia, justice V R Krishna. अगर किसी ऑप्शन में दोनों आते, कृष्ण अय्यर और पीएन भगवती, तो आपका उत्तर दोनों होता। लेकिन अगर ऑप्शन में कृष्णा अय्यर भी है और पीएन भगवती भी है, तो याद रखिएगा साथी, जस्टिस पीएन भगवती ये भारत के मुख्य न्यायाधीश भी रहे थे उन्नीस सौ पचासी में। तो याद रखिएगा जस्टिस पीएन भगवती। सब लोग खींच के एक बार लेके जाइए, सब लोग पांच हजार। अरे मेरी क्लास में पांच हजार करने में क्या हो जाता है? मैं अच्छा नहीं पढ़ाता क्या है? या मैं तुम्हें काम की चीज नहीं पढ़ाता? यार पूरी मेहनत तो मारता हूं, फिर भी है हो जाएगा उनसठ पॉइंट पांच पे अखंड। एक बार सब लोग शेयर करके पांच हजार प्लस कर दो। लक्ष्मी बेटा तुम मुझसे पर्सनल बात करो, तुम ऑफिस आओ, मैं तुम्हारे घर पे काम करूंगा जिंदगी भर। तुम ये कह दो कि जी कोर्स पूरा नहीं है, आओ तो सही। यार बच्चा तुमने पढ़ी नहीं है, वो वीडियो देखी नहीं है, तुमने सारी वीडियो तक तुम नहीं पहुंचे, पहुंचते तो तुम्हें पता चलता। तालाब पर कब्जा कर रहे हैं, पीआईएल दायर करो, कहां पर? मजिस्ट्रेट के यहां पे कर दो कि जी लोग न्यूसेंस कर रहे हैं लोग। बिल्कुल सही, जस्टिस पीएन भगवती कौन से केस में, कौन से केस में? हुसैन आरा खातून केस, हुसैन आरा खातून केस। ये जानबूझकर बदनाम करने वाली बात है, वैसे तो टक्कर हो नहीं रही, तो बोलो एक काम करो जानबूझकर बदनाम करो।
बस इतना ही है, चलो कोई बात नहीं, करो बदनाम। बदनाम भी उसी को किया जाता है जिसका नाम होता है, खच्चर को तो करोगे नहीं। चलो, जनहित याचिका कानूनी सहायता आंदोलन की या विधिक सहायता आंदोलन की एक रणनीतिक शाखा है। इसका उद्देश्य गरीब कमजोर जनता और अन्याय के शिकार असहाय पीड़ितों की पहुंच के भीतर न्याय लाना है कि न्याय जो है वो कमजोर वर्ग तक पहुंचे। निम्नलिखित में से किस सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश ने यह बात कही थी? तो जब भी तुम्हें यह आए कि भाई ये बात जनहित याचिका की हो रही है, तो यह देखना कि इनमें से कौन सा जज है जो जनहित याचिका से बहुत ज्यादा प्रेम था, जिनका जिनका जनहित याचिका से बहुत ज्यादा प्रेम था। बस तुम यह देखने की कोशिश करना। बिल्कुल सही बच्चा, जनहित याचिका से प्रेम किसका था? न्यायमूर्ति पीएन भगवती साहब का। तो जाहिर सी बात है पीएन भगवती जी ने ही बात कही होगी कि जो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन है ये असल में विधिक सहायता, सभी को कानून की सहायता पहुंचाने का। प्रीति मौर्य बेटा, इतना दिमाग अगर तुम पढ़ाई पे लगा लेती ना तो तुम कुछ हो गई होती, जितना दिमाग तुम उल्टी सीधी बातों में लगा रही हो, समझे मेरी बात? चलिए बढ़िया, आगे आ जाता है। पीआईएल, पीएन भगवती के अलावा कौन और व्यक्ति था जिसने पीआईएल को एक्सेप्ट किया? और कौन से जज साहब थे? देखो क्वेश्चन, पीएन भगवती के अतिरिक्त, न्यायमूर्ति पीएन भगवती के अतिरिक्त किसने, अतिरिक्त किसने पीआईएल एक्सेप्ट की थी? पीआईएल को एक्सेप्ट किया था। और कौन व्यक्ति थे जिन्होंने पीआईएल को एक्सेप्ट किया था? बिल्कुल सही, पीआईएल को एक्सेप्ट किया था justice V R Krishna Iyer, justice V R Krishna Iyer, justice V R Krishna Iyer. आगे आ जाते हैं। जनहित याचिका की अवधारणा कहां पर उत्पन्न हुई? जनहित याचिका की अवधारणा यह कहां पर उत्पन्न हुई है? जनहित याचिका की अवधारणा यह कहां पर उत्पन्न हुई है? हम लोग दो दो तीन तीन घंटे पढ़ा देते, कोई दिक्कत नहीं होती, तुम एक घंटे सही से नहीं पढ़ सकते। अब बस तुम सोच, लोग सोच लो कि क्या कर सकते हो। एक बार थोड़ा सा शेयर कर दोगे तो हो जाएगा। इसका पीडीएफ exampur ऑफिशियल ऐप पर मिलेगा आपको।
चलिए बिल्कुल से कौन से केस से सबसे पहला कौन कोसता था? अमेरिका। यूएसए का मतलब क्या होता है? अमेरिका से उत्पन्न हुई। और कौन से केस से उत्पन्न हुई? जीडियोन बनाम वेनराइट केस से। कौन से केस से उत्पन्न हुई? जीडियोन बनाम वेनराइट केस से जनहित याचिका। आरएस की क्लास भी चलेंगी, कुछ दिक्कत आई हुई है वो है ना, अभी ऐसा माहौल क्रिएट किया गया कि मैं किसी की सैलरी नहीं दे पा रहा या ये नहीं है, मतलब बहुत ज्यादा पेट पीछे नेगेटिविटी इतनी बहुत ज्यादा। मैं सोचता रहा कि सब कुछ अच्छा है, ऐसा नहीं कि वो अगस्त में थोड़ा सा तबीयत खराब हो गई थी, थोड़ी सी चीजें काम बढ़ रहा था, तो हो जाती है कभी कभी देरी, प्राइवेट की है, इतने इतने दो दो लॉकडाउन से है, कोई किसी की तनख्वाह नहीं काटी, तो ऐसा माहौल, तो उनको क्या लगा आरएस वालों को कि पता नहीं दे पाएंगे नहीं दे पाएंगे। मतलब भैया thank you इतना विश्वास करने के लिए, जब हम लायक हो जाएंगे हम चला लेंगे, आप नहीं कर पा रहे भरोसा कोई बात नहीं। अब किसी लड़ा थोड़ी ना जा सकता है, अपनी साथ साथ क्लास भी है, लड़ने के लिए बैठ गए तो फिर क्लास कौन लेगा, इसलिए सो माता रानी देख रही है, तुम लोग थोड़ा बहुत सपोर्ट कर दो फिर उठेंगे। देखो अपना तो नसीब ही ऐसा है, ऐसी लकीर है <laughs> ऐसी लकीर है अपनी जिंदगी की, लेकिन हिम्मत ऐसी है, पहुंच गई तो पहुंच गई, वो नीचे नहीं आएगी। धन नीचे आता है, हिम्मत नीचे नहीं आती। फिर क्या है, मैं सोचता हूं मेरा तरीका दूसरा है काम करने का, मैं काम बढ़ाता हूं, एक चैनल से दस चैनल, बस ये ये चलो कोई नहीं, तुम इतनी चीजों को नहीं सोचोगे, तुम काम करो। जनहित याचिका किस न्यायालय के तहत दायर की जाती है? किस? अभी निकलेंगे इन सब चीजों से। इसे आप सुप्रीम कोर्ट भी कर सकते हो, हाई कोर्ट भी कर सकते हो, उच्च न्यायालय भी, उच्चतम न्यायालय भी, दोनों में कर सकते हो। इसमें अनुच्छेद बत्तीस के तहत और इसमें अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत, इसमें अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत, इसमें बत्तीस के तहत और उसमें अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत। चलिए, जनहित याचिका को विचार करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने नियमों को उदार बनाया। अभी मैंने लिखवाया हुआ है, जनहित याचिका पर विचार करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने किस नियम को, किन नियमों को उदार बनाया या उनको आसान बनाया? किन नियमों को उदार या आसान बनाया? प्रक्रियात्मक, प्रक्रियाएं, प्रक्रिया नियम को या कार्यवाही नियम को? निम्नलिखित में से कौन से नियमों को सुप्रीम कोर्ट ने आसान बनाया है? तो मैंने आपको लोकस स्टैंडी का एक नियम बताया था कि लोकस स्टैंडी, पहली बात कि न्यायालय में याचिका कौन दायर कर सकता है, याचिका किस प्रक्रिया के तहत, तो आप अगर कोई लेटर और पत्र भी भेजते हो तो उसे भी पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन जनहित याचिका के तौर पर स्वीकार कर लिया जाता है।
जनहित याचिका के तौर पर उसे भी स्वीकार कर लिया जाता है। तो उन्होंने प्रोसीजर को सरल बनाया, प्रक्रिया को सरल बनाया कि कोई आम आदमी भी, कोई आम आदमी भी पीआईएल दायर कर सके। कार्यवाही को सरल नहीं बनाया, प्रक्रिया को सरल बनाया, जिससे कोई आम व्यक्ति, कोई असहाय व्यक्ति पर वो सुप्रीम कोर्ट नहीं आ सकता, वकीलों तक नहीं पहुंच सकता, तो सुप्रीम कोर्ट के पास एक लेटर पत्र भेज दे। तो प्रोसीजर को सरल बनाया, प्रक्रिया को सरल बनाया। मैंने लिखा था, मैंने लिखा था। चलिए अगला केस, जनहित याचिका डैश का एक हिस्सा है। जनहित याचिका कौन से न्याय का हिस्सा है? जनहित याचिका बेटा मैं सारे करवाऊंगा, तुम आओगे तो मैं सारे एक्ट करवाऊंगा। आयकर अधिनियम इतना कठिन अधिनियम है, इतना कठिन है, वो भी मैंने तुम्हें कराया है, थोड़ा थोड़ा और कराऊंगा। बहुत बढ़िया बच्चा, शाबाश साथी। जनहित याचिका डैश न्याय का एक हिस्सा है। पार्टिसिपेटिंग, पार्टिसिपेटेड, पार्टिसिपेट या पार्टिसिपेटरी। बेटा सहभागी, अभी लिखवाया था कि जज इसमें भाग लेते हैं, जज भी वकील और जनता के साथ मिलकर किसी सामाजिक मुद्दे का समाधान ढूंढते हैं। यह पार्टिसिपेटरी जुरिस्डिक्शन है, यह सहभागी न्याय का हिस्सा है। किसका हिस्सा है? सहभागी न्याय का हिस्सा। चलिए अब देखो आ गया तुम्हारा UPSI वाला तूफानी क्वेश्चन। जनहित याचिका समाज के कमजोर, असंगठित और शोषित वर्गों के दरवाजे तक न्याय लाने के लिए है। यह उन लोगों के लिए है जिनकी पहुंच नहीं है कि वो मुकदमेबाजी की निषेधात्मक लागत के कारण न्यायालय में मुकदमा कर सकें। मतलब यहां पर वो ये कहना चाह रहा है कि मुकदमे की फीस बहुत होती है, मुकदमे की फीस बहुत होती है, बहुत होती है। चलिए, इसे किसी के अधिकार को लागू करने के उद्देश्य से न्यायालय के समक्ष नहीं लाया जाता। किसी के अधिकार को लागू करने के उद्देश्य से न्यायालय के समक्ष नहीं लाया जाता। अब बताइए, तो पहली बात सुनिए, एक बात तो क्लियर थी, जज साहब ने क्या कहा था कृष्णा अय्यर ने, कि न्याय को शोषित वर्गों तक पहुंचाना है, शोषित वर्गों तक, पहली बात तो यह बात तो ठीक है कि न्याय को शोषित वर्गों तक, पहली वाली बात ठीक है। तीसरी वाली बात गलत है, क्योंकि अधिकार को लागू करने के लिए, अधिकार को लागू, जैसे वो जेल में बंद थे, तो अगर उनके अधिकार को लागू नहीं किया जाता तो वो तो जेल में रहते, तो अधिकार को लागू करने के लिए होती है। थर्ड वाला तो होगा ही नहीं, इसमें भी तीसरा ये तो कभी हो ही नहीं सकता। ए और बी में से सेकंड पॉइंट देखना, अंग्रेजी में देखते, ये उनके लिए है, इट इज फॉर दोज जिनके पास कॉस्ट की वजह से या न्यायालय की मुकदमे की ज्यादा फीस होने की वजह से जिनके यहां पर न्याय पहुंच से बाहर है, तो यह बात भी गलत है। इसे वो लोग भी दे सकते हैं जो गरीब हैं, और इसे वो लोग भी दे सकते हैं जो अमीर हैं लेकिन जिनका सामाजिक, असल में कॉस्ट की बात नहीं है, बात है कि आप किसी लोक हित के मुद्दे से संबंधित आप कोर्ट के समक्ष कुछ लेकर आ रहे हैं। इसमें ओनली वन, केवल एक। बेटा इसमें यह रखा है ये उन लोगों के लिए जिनकी पहुंच ही नहीं है न्यायालय तक। फिर एमसी मेहता कैसे पहुंच गया भाई? ये लोग तो अमीर लोग थे। कपिला हिंगोरानी ये तो वकील थी। ये समाज के दबले कुचले लोगों के लिए भी है और बाकी अन्य पर्यावरण आदि प्रदूषण आदि के मुद्दे के लिए भी है। लेकिन यहां पे लिख रखा है ये उन लोगों के लिए जिनकी पहुंच ही नहीं है क्योंकि लागत बहुत ज्यादा है। तो ओनली वन, केवल एक वाला इसमें सही है, बाकी किसी न किसी कारण से दूसरे और तीसरे गलत है। चलिए, जनहित याचिका इनमें से किसका परिणाम है? जनहित याचिका इनमें से किसका परिणाम है? बहुत बढ़िया, जल्दी जल्दी पढ़ाओ बाबू गौरव, और कैसे जल्दी जल्दी पढ़ाऊं यार, मेरी भी तो एक लिमिट होगी, गला है यार, मैं आदमी हूं, मशीन नहीं हूं बाबू। एप्री मतलब और कितनी यार, मेरा तो गला वैसे ही खराब रहता है और खूब जल्दी पढ़ाया है, ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल स्लो है। बड़ा खतरनाक है भाई। नहीं, कोई सिक्योरिटी जमा नहीं करनी पड़ती, पचास रुपए की कोर्ट फीस होती है। किन्हीं मामलों में गवर्नमेंट मतलब कोर्ट जो होती है वो फीस भी माफ कर देती है। पवन कुमार, अब भी आपको moolvidhi की बुक चाहिए बच्चा, अब मैं क्या ही बोलूं, ले लो दुनिया भर की किताब है, पांच दस लेके आना, पांच दस। न्यायिक सक्रियता, जुडिशियल एक्टिविज्म, कौन सा न्यायिक सक्रियता, जुडिशियल एक्टिविज्म, न्यायिक सक्रियता या जुडिशियल एक्टिविज्म, हस्तक्षेप नहीं। बहुत गलत उत्तर दे रहे हो, आधों के गलत उत्तर हैं, आप लोग पढ़े नहीं हो अभी थोड़ी देर पहले। इस क्लास को लेते, इस क्लास को लेते, इसमें जुडिशियल एक्टिविज्म, न्यायालय अपने परंपरागत अधिकार क्षेत्र से बाहर जाकर सामाजिक मुद्दों को, सामाजिक मुद्दों को हल करता, उनसे जुड़े समाधान को हल करता है। बिल्कुल सही।
जनहित याचिका के तहत दर्ज पहला मामला था, जनहित याचिका के दर्ज पहला मामला था। ये तो चारों के आपते होंगे। एसवी गुप्ता वाले केस में राइट टू नो, जानने का अधिकार, आरटीआई का जन्म यहीं से स्टार्ट हुआ है। बिल्कुल सही है। Right judicial activism, fertiliser locus standi पहली बार याद है ना, पीआईएल का official use, right to know जज ट्रांसफर केस, बंधुआ मजदूरी, ये उन्नीस सौ छियासी का एक्ट आया, बंधुआ मजदूरी से संबंधित जो था। हुसैन आरा खातून बनाम बिहार राज्य, हुसैन आरा खातून बनाम बिहार राज्य चालीस हजार कैदियों से संबंधित जो था, चालीस हजार कैदियों से संबंधित जो था, चालीस हजार कैदियों से संबंधित जो था, बिल्कुल सही। न्यायमूर्ति पीएन भगवती, ध्यान देना, न्यायमूर्ति उन्नीस सौ इक्यासी में न्यायमूर्ति पीएन भगवती ने एसपी गुप्ता बनाम भारत संघ के केस में जनहित याचिका की अवधारणा दी। जनहित याचिका के अन्य पहलू क्या हैं? उन्नीस सौ इक्यासी में पीएन भगवती जी ने पीआईएल की अवधारणा दी। इसकी आपको अन्य पहलू बताने हैं। देखो, पहला, इट इज रेमेडियल, ये एक राहत, राहत देती है। क्या देती है? इसकी जो प्रकृति है वो राहत देने वाली है। किसी व्यक्ति के किसी अधिकार का हनन हुआ, उसे राहत, तो यह प्रकृति में उपचारात्मक राहत देने वाली और गैर प्रतिकूल, मतलब इसमें दंड वगैरह से नहीं, राहत देने पर जोर दिया जाता है। दूसरी बात, लोकस स्टैंडी के नियमों पर छूट दी जाती है, तो यह भी मैंने पढ़ाया था, लोकस स्टैंडी के नियमों पर छूट। यह रिप्रेजेंटेटिव, प्रतिनिधि स्टैंडिंग है, मतलब इसमें जिसका अधिकार का हनन हुआ है वो व्यक्ति न खड़े होकर उसका प्रतिनिधि भी याचिका दायर कर सकता है। तो बिना पढ़े तुमने ऑल का आंसर मत दिया करो, बिना पढ़े ऑल ऑफ द अबव पे मत जाया करो, पहले तीनों को पढ़ लिया करो। तो अन्य पहलू क्या है? नियमों में छूट है, यह उपचारात्मक है, लोकस स्टैंडी के नियमों में छूट दी गई है, और प्रतिनिधित्व, यहां पर कोई व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की ओर से याचिका दायर करता है। बहुत बढ़िया। जनहित याचिका, दो पॉइंट आपको दे रखे, अच्छे से पढ़िएगा। देश में सतर्क नागरिक एक सस्ता कानूनी उपाय ढूंढ सकते हैं, क्योंकि इसमें केवल मामूली अदालत शुल्क शामिल है। इसके अलावा तथाकथित जनहित याचिका के माध्यम से वादी बड़े सार्वजनिक मुद्दों पर ध्यान केंद्रित कर सकता है, जैसे मानवाधिकार, उपभोक्ता कल्याण और पर्यावरण के क्षेत्र में। दोनों में क्या कह रखा है? एक में कह रखा है कि पर्यावरण आदि से जुड़े मामलों पर जो सतर्क नागरिक है, पब्लिक स्पिरिटेड, लोक हित से प्रेरित व्यक्ति, वो मुकदमा दायर कर सकते हैं और इसमें केवल मामूली अदालत शुल्क होता है, मामूली अदालत शुल्क। बताइए उत्तर। बहुत बढ़िया।
बहुत बढ़िया बेटी, ये 44 क्वेश्चन है, 13वें पर है, जब हो जाएगी ये पूरा टॉपिक ही खत्म हो जाएगा। बहुत बढ़िया। तो पहली बात क्या हो गई, केवल मामूली निश्चित अदालत शुल्क शामिल है। दूसरी बात, जो बड़े स्तर के सार्वजनिक प्रश्न होते हैं उन पर ध्यान आकर्षित हो सकता है। तो दोनों 1 और 2 इसका बिल्कुल सही है दोनों। आगे क्या जाते हैं, वर्तमान में ध्यान देना, वर्तमान में न्यायालय किसी पत्र को रिट याचिका के रूप में मान सकता है। अगर किसी व्यक्ति ने कोई पत्र भेजा तो उसे भी पीआईएल के तौर पर उस पर कार्रवाई कर सकता है, लेकिन हर पत्र को ऐसा नहीं माना जा सकता। न्यायालय केवल निम्नलिखित मामलों में पत्र को रिट याचिका के रूप में मानना उचित होगा। वहां जहां पत्र किसी पीड़ित व्यक्ति द्वारा संबोधित नहीं है, एक सार्वजनिक उत्साही व्यक्ति या ये कह सकते हैं लोकहित से प्रेरित व्यक्ति द्वारा, लोकहित से प्रेरित व्यक्ति द्वारा भेजा गया है, भेजा गया है। हिरासत में किसी व्यक्ति के संवैधानिक या कानूनी अधिकारों को लागू करने के लिए एक एनजीओ द्वारा या उनके समूह द्वारा भेजा गया है। तो देखिए व्यक्ति, इसमें ऑप्शन क्या है कि तभी माना जाएगा जब उसे किसी पीड़ित व्यक्ति ने ना भेजा हो। तो देखो, पत्र को पीड़ित भी भेज सकता है, पीड़ित भी, और पीड़ित की ओर से अन्य भी, पीड़ित की ओर से अन्य व्यक्ति भी। यह मैंने लिखवाया कि पीआईएल कौन दायर कर सकता है, और कोई एनजीओ आदि भी। यहां पर कहा गया केवल पीड़ित, तो मैंने कहा पीड़ित भी और पीड़ित की ओर से अन्य व्यक्ति भी, तो ए वाली बात तो गलत हो गई। कोई लोक हित से प्रेरित व्यक्ति भेज सकता है, public spirited person, public spirited सार्वजनिक उत्साही या लोक हित से प्रेरित व्यक्ति, पब्लिक स्पिरिटेड पर्सन, और उसकी ओर से जो व्यक्ति को हिरासत वगैरह में है तो वो तो खुद तो भेज नहीं सकते, उनकी ओर से कोई अन्य भेज सकता है। तो सी भी सही है। तो बी और सी ये दोनों वाल, दोनों कौन से में? बी वाले ऑप्शन में। बी और सी कौन से वाले में? बी वाले ऑप्शन में। चलिए आगे आ जाते हैं। जनहित याचिका और social action, social action litigation के लिए क्या कम है इनके बीच में? जनहित याचिका अर्थात पीआईएल और एसएएल, इनके बीच में बहुत ही कम भेद है, बहुत ही कम डिस्टिंक्शन है। बहुत ही कम डिस्टिंक्शन का अर्थ होता है दो चीजों के बीच में मामूली सा अंतर। तो पीआईएल और एसएएल, एसएएल कहा जाता है इसको कहां पर? अमेरिका में। चलिए, इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं था। अगला प्रश्न बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि हिरासत में मौत, हिरासत में मौत कानून के द्वारा शासित सभ्य समाज में सबसे खराब अपराधों में से एक है? इसमें से किस केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो हिरासत में मौत होती है, पुलिस की हिरासत में मृत्यु, यह आज के समाज में सबसे गंभीर अपराध है, कानून द्वारा शासित समाज में सबसे गंभीर अपराध। अजीत सिंह केस, मेनका गांधी, तो इसमें तो आर्टिकल 14, 19 और 21 के बीच में golden triangle, golden triangle passport case भी कह सकते हो। और इस केस में आप ये भी कह सकते हो कि मेनका गांधी केस में अनुच्छेद 21 में उचित प्रक्रिया का पालन के साथ साथ जो प्रक्रिया होनी चाहिए वो रीजनेबल होनी चाहिए, युक्ति युक्त, उचित तो होनी चाहिए, वो प्रक्रिया युक्ति युक्त भी होनी चाहिए, रीजनेबल। इंदिरा गांधी, इंदिरा सोहनी, इंदिरा साहनी, ये आरक्षण से संबंधित केस है, आरक्षण और एक ये जो होता है क्रीमी लेयर से संबंधित, आरक्षण और क्रीमी लेयर से संबंधित है। डीके बसु केस, कौन सा केस साथी? DK Basu case, DK Basu case, घूमने का अधिकार भी इसी में शामिल है मेनका वाले में। डीके बसु बनाम पश्चिम बंगाल। चलिए, निष्क्रिय इच्छा मृत्यु कौन से मामले में कही गई थी? पैसिव यूथोनेसिया, कि अगर कोई जिंदा व्यक्ति, अगर कोई जिंदा व्यक्ति अपनी विल या अपनी जो वो होती है उसकी, कहते हैं ना कि एक व्यक्ति ने अपनी, अपने बच्चों को आगे जो उसकी धनराशि बांटी जाती है उसको कुछ कहते हैं वसीयत। अगर वो अपनी वसीयत में यह दर्ज कर दिया है कि अगर वो कोमा आदि में चला जाए, कोमा आदि में, तो उसको जो लाइफ सपोर्ट सिस्टम है उसे हटा लिया जाए, लाइफ सपोर्ट सिस्टम को हटा लिया जाए, जो वो वेंटिलेटर पर रखा हुआ है। जैसे कोई व्यक्ति कोमा में चला जाता है उसे वेंटिलेटर पर रख देते हैं, वो साथी बहुत दिनों तक कोमा में। तो अगर कोई जिंदा व्यक्ति अपनी वसीयत में लिख गया है कि अगर कभी किन्हीं कारण से वो कोमा में चला जाए तो उसके लाइफ सपोर्ट सिस्टम को हटा दिया जाए। ये अरुणा रामचंद्र शोनबाग, ये एक नर्स थी जिन पर एक अस्पताल का कर्मचारी रेप करता है, वो कोमा में चली जाती है। अरुणा रामचंद्रन शानबाग बनाम भारत संघ के केस में। समझे मेरी बात? ज्ञान को और मरने का अधिकार जीवन के अधिकार में शामिल नहीं है। चलिए आगे आ जाते हैं। कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न, कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न, बताइए साथी।
मेनका गांधी केस, घूमने विदेश जाने का अधिकार, विदेश जाने का अधिकार, राइट टू लाइफ में विदेश जाने का अधिकार। नरगेश मिश्रा, ये साथी लैंगिक भेदभाव से जुड़ा हुआ बहुत इंपॉर्टेंट केस है। लैंगिक भेदभाव, जैसे कि लड़कियां ही एयर होस्टेस बन सकती हैं उस मामलों में। सरला मुदगल, डबल शादी, एक व्यक्ति हिंदू था, उसकी शादी पहले किसी औरत से हुई, फिर बाद में वो इस्लाम कबूल करके वो उसने दूसरी शादी कर ली। तो अगर इस्लाम पहले कोई हिंदू रीति रिवाज से शादी हुई है और उसे तलाक दिए बिना, चाहे इस्लाम कबूल करके चाहे ईसाई बन के, अगर दूसरी शादी करते हैं तो वो अवैध होता है, सरला मुदगल केस। और ये कौन सा था? विशाखा बनाम राजस्थान सरकार उन्नीस सौ सत्तानवे, विशाखा बनाम राजस्थान सरकार उन्नीस सौ सत्तानवे। चलिए आगे आ जाते हैं। अगला केस है, निम्नलिखित में से किस मामले में केंद्रीय शिक्षण संस्थान अधिनियम, यह तिरानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम भी था, तिरानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार पांच को चुनौती दी गई थी। अशोक कुमार बनाम भारत संघ, अशोक कुमार ठाकुर बनाम यूपी, अशोक कुमार ठाकुर बनाम बिहार राज्य। केंद्रीय शैक्षणिक संस्थान अधिनियम दो हज़ार पांच, इसके तहत जो प्राइवेट इंस्टीट्यूट है उनमें भी आरक्षण के नियम लागू होंगे। जो प्राइवेट इंस्टीट्यूट है उनमें भी आरक्षण के नियम लागू होंगे, आरक्षण के नियम लागू होंगे। बहुत खींच के उत्तर दीजिए साथियों और भागिए मत। और जितने भी आप सभी लोग देख रहे हैं, आप सभी लोग लाइक शेयर करना मत भूलना अगर ये आपको पसंद आ रही हो। तीसरा घंटा चल रहा है, चलो कोई बात नहीं, सब्र कर लेंगे इस मामले में भी। अब पांच हजार लाइक है पर चलो कोई नहीं, सब्र है इस मामले में भी, सब्र बहुत है इस मामले में ईश्वर की दया से। चलिए, बेटा केंद्र का मामला है तो किसी राज्य से तो मतलब ही नहीं बनता। अशोक कुमार ठाकुर बनाम भारत संघ, अशोक कुमार ठाकुर बनाम भारत संघ, अरे राज्य का मामला है या केंद्र का है, तो केंद्र का होगा तो केंद्र सरकारी होगी ना। थोड़ा तो दिमाग लगाते, नहीं आता तो कर सो सकते थे, मैंने भी नहीं बताया, लेकिन तीनों नाम सेम है तो जाहिर सी बात है। अशोक कुमार बनाम भारत संघ, कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो नहीं कराए होंगे, दिमाग से दोगे उन्हें। चलिए, पर्यावरण में गड़बड़ी करके अनुच्छेद इक्कीस के उल्लंघन के मामले में न्यायालय ने केवल पारिस्थितिकी संतुलन की बहाली के लिए बल्कि उस गड़बड़ी के कारण पीड़ित परिवार के लिए भी हर्जाना दे सकता है। यह कौन से मामले में कहा गया? यह कौन से मामले में कहा गया बताइए? पीड़ित के लिए हर्जाना भी दे सकता है, यह कौन से मामले में कहा गया? पीड़ित परिवार के लिए हर्जाना भी दे सकता है, यह कौन से मामले में कहा गया? पीड़ित परिवार के लिए हर्जाना भी दे सकता है, यह कौन से मामले में कहा गया बताइए?
बिल्कुल सही। इसमें क्या था देखो, पहला जो उन्नीस सौ सतासी का केस था, उस केस में तो उसका उन्होंने उस होटल को बंद करवा दिया था। उसके बाद में इन्होंने जुर्माने की मांग की। किसकी मांग की? कि भाई हमें जुर्माना भी देना चाहिए, जुर्माना भी देना चाहिए। बिल्कुल सही। इसे आप साथी बिल्कुल सही, ये दो हज़ार वाला केस है, ये वाला केस जो, ये वाला केस दो हज़ार इसमें भी लिखा हुआ है, लेकिन इसमें एक चीज देखना, डी वाले में स्केल लिखा होगा S C A L E, ये वाला केस जिसमें हर्जाने की बात कही गई, ये स्केल केस होगा, स्केल केस। हर्जाना बाद में मांगा गया, स्केल केस होगा, इसको नोट कर लीजिए। चलिए, शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकारों के सहवर्ती या उसी का अंग किसमें मांगा है? शिक्षा के अधिकार को राइट टू एजुकेशन अनुच्छेद 21 ए बाद में आया, ये मौलिक अधिकारों के सहवर्ती मांगा है कि जो राइट टू एजुकेशन है, शिक्षा का अधिकार है, ये कुछ ऐसे क्वेश्चन होंगे जो नहीं कराए हुए। जो शिक्षा का अधिकार है वो एक तरीके से ये आपको पॉलिटी वगैरह में जब इंपॉर्टेंट फिर से सौ दो सौ वो कराएंगे, ये जितने भी कराऊंगा इन सबका रिवीजन कराऊंगा, एक बार फिर से पढ़ोगे। ये देखो प्रेम शंकर शुक्ला केस कौन सा था? हथकड़ी वाला केस, ये था हथकड़ी वाला केस। परमानंद कटारा दुर्घटना में सहायता वाला केस। भारत का महान्यायवादी बनाम लक्ष्मी, पब्लिक के समक्ष फांसी असंवैधानिक, पब्लिक में फांसी देना असंवैधानिक। तो मोहनी जैन बनाम कर्नाटक राज्य, मोहनी जैन बनाम कर्नाटक राज्य, मोहनी जैन बनाम कर्नाटक राज्य। चलिए, शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार, भाई मोहनी जैन वाले मामले में शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार का ही अंग माना, लेकिन इसमें प्रॉपर उसको मौलिक अधिकार माना गया है। मोहनी जैन वाले मामले में उसको एक अंग माना, लेकिन इस केस में उसे पूरा का पूरा अधिकार ही मांगा। ये उन्नी कृष्णन केस है, उन्नी कृष्णन, इसको आप ये भी कह सकते हो उन्नी कृष्णन केस, ये उन्नी कृष्णन नाम है। Olga Tellis, street vendor right to livelihood, जीवन यापन जिसको कह सकते हो, जीवन यापन। मोहनी जैन वाला केरल शिक्षा विधेयक, इसमें क्या होता है, ये साथी माइनॉरिटी जो अल्पसंख्यक के अधिकारों से संबंधित है। अल्पसंख्यक कौन होते हैं? किसी राज्य में 50 परसेंट से कम जनसंख्या, किसी राज्य में 50% से कम जनसंख्या, अल्पसंख्यक, उन्नी कृष्णन का जो मामला था, इस मामले में राइट टू एजुकेशन को प्रॉपर एक फंडामेंटल राइट माना गया, लेकिन पहले वाले केस में एक उसका अंग माना गया। आगे आ जाते हैं, फुटपाथ पर व्यापार करने का अधिकार, इनमें से किस केस में फुटपाथ पर व्यापार करने का अधिकार, फुटपाथ पर व्यापार करने का अधिकार, फुटपाथ पर व्यापार करने का अधिकार, बस थोड़ी देर, बिल्कुल से क्वीनी कराया होगा बिल्कुल सर ने। किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने यह माना कि फुटपाथ पर व्यापार का अधिकार, यह क्वेश्चन 2017 पेपर में भी आया था, मोहनी जैन उन्नी कृष्णन दोनों, बिल्कुल सही। देखिए ये तो लोकस स्टैंडी, पीए इनामदार, ये केस भी आपका उससे संबंधित है, आरक्षण से संबंधित। अभी बताया था ओल्गा टेलिस वाले केस में सौदान सिंह केस में लिखा था, सौदान सिंह बनाम नई दिल्ली समिति, सौदान सिंह बनाम नई दिल्ली नगर समिति। सूचना के अधिकार को मानवाधिकार के रूप में, सूचना के अधिकार को मानव अधिकार के रूप में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा पहली बार मान्यता दी गई थी। Right to know, right to know RTI की नींव, राइट टू नो को पहली बार मान्यता। एसपी गुप्ता, इंडियन एक्सप्रेस, सचिव सूचना और प्रसारण मंत्रालय, या विशाखा बनाम राजस्थान, विशाखा बनाम राजस्थान। बस थोड़े से और बचे हैं, थोड़ी देर और हिम्मत कर लीजिए, ये तुम लोगों का ही फायदा है बच्चा, तुम लोगों का ही। सौदान सिंह केस में कहा था वैसा। एसपी गुप्ता बनाम भारत संघ, इसी केस में साथी पीआईएल और मजबूत हुई थी, पीआईएल से जुड़े कई चीजों पर विस्तार पूर्वक चर्चा की थी। इसी में राइट टू नो, इसी में राइट टू नो अभी थोड़ी देर पहले बताया था, राइट टू नो पहली बार जज से संबंधित कुछ केस था ये, जज से संबंधित। भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने किस मामले में कहा, भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने किस मामले में कहा कि मतदाताओं को चुनाव, मतदाताओं को चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों के का भूत जानने का अधिकार है। भूत का मतलब है कि वो कितने पढ़े लिखे, उन्होंने क्या क्या किया, कितना क्राइम किया, उनके बारे में सब कुछ जानने का अधिकार है, उनके बारे में सब कुछ जानने का अधिकार है। उम्मीदवारों के credentials, right to know the antecedents, कितने अपराध किए, कितनी संपत्ति है, कितने पढ़े लिखे हैं, कितने अंगूठा टेक है।
तो यूनियन ऑफ इंडिया बनाम association for democratic reform, ADR versus union of India, ये संस्था है जो मत, मताधिकार जो होता है, वोटिंग राइट, वोट के राइट के प्रति बहुत ज्यादा पीआईएल फाइल करती है। तो एडीआर बनाम union of India, union of India versus association for democratic reform, इसी ने उम्मीदवारों के एंटीसीडेंट्स जानने का अधिकार है। डॉक्टर की सहायता, दुर्घटना में, दुर्घटना में डॉक्टर की सहायता, जैसे किसी व्यक्ति की दुर्घटना हो जाती है तो उसे समय से हॉस्पिटल आदि में इलाज मिले, यह बात किसमें कही गई थी? बस थोड़ा सा दो घंटे में तुम्हें थकान हो गई, दो घंटे में तुम खत्म हो गए। एक बार और खींच के शेयर कर दीजिए, लाइक दस हजार पे पहुंच जाएं, इतने सारे देख रहे हो, बिल्कुल सही। तो याद रखिएगा परमानंद कटारा, परमानंद कटारा बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, परमानंद कटारा बनाम यूनियन ऑफ इंडिया। बहुत बढ़िया। इनमें से किसमें जीवन के अधिकार में मरने का अधिकार शामिल नहीं है? जीवन के अधिकार में मरने का अधिकार शामिल नहीं है। जीवन के अधिकार में मरने का अधिकार शामिल नहीं है। किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने बात कही थी कि जीवन के अधिकार में मरने का अधिकार शामिल नहीं है, और सरकार को यह सलाह दी कि भाई आप जो सेक्शन 309 है, धारा 309 आईपीसी, आईपीसी के जो धारा 309 है इसे हटा दीजिए, आत्महत्या का प्रयास हटा दीजिए, यह सलाह दी थी। आत्महत्या का प्रयास जो होता है, धारा 309, आत्महत्या का प्रयास, धारा 309। देखो पी रथिनाम केस में तो उन्होंने जीवन के अधिकार में मृत्यु के अधिकार को माना, इसमें माना है, और इस फैसले में फिर ज्ञान कौर वाले केस में इस बात को पलट दिया था। ज्ञान कौर वाले केस में इस बात को पलट दिया था और कहा था कि मरने के अधिकार शामिल नहीं है, जीवन के अधिकार में मरने का अधिकार शामिल नहीं है। Telephone tapping right to privacy का उल्लंघन है, निजता के अधिकार का हनन। अगर कोई टेलीफोन टेपिंग कर रहा है, टेलीफोन टेपिंग, तो इस मामले में साथी टेलीफोन टेपिंग निजता के अधिकार का हनन है। टेलीफोन टेपिंग निजता के अधिकार का हनन है। टेलीफोन टेपिंग निजता के अधिकार का हनन है। बताइए, peoples for civil liberties, peoples for civil liberties versus union of India. जबकि मुरली एस देवड़ा वाले केस में जो ये पैसिव स्मोकिंग होती है ये वाला राज्य था। तो 28 का उत्तर ए, पीयूसीएल बनाम union of India, right to food भी इसी का है। सार्वजनिक स्थलों पर धूम्रपान के कारण, सार्वजनिक स्थलों पर धूम्रपान के कारण जनता को प्रदूषण और असुविधा, इसके खिलाफ रोक लगाने से संबंधित सार्वजनिक स्थल पर धूम्रपान अपराध है, कौन से केस से आया था? पंद्रह क्वेश्चन और बचे, चौवालीस थे ये, पंद्रह क्वेश्चन और बचे हैं, ये कुल मिला के चौवालीस प्रश्न थे। बेटा बुक में और सर में अंतर है ना थोड़ा सा, तभी तो कहते हैं बुक और सर में अंतर है, बुक और गुरुजी में अंतर है। बिल्कुल सही, देवड़ा, मुरली एस देवड़ा बनाम भारत सरकार, मुरली एस देवड़ा बनाम भारत सरकार, मुरली एस देवड़ा बनाम भारत सरकार के केस में, मुरली एस देवड़ा बनाम भारत सरकार। मुरली बजाते हो, सांस लेते हो, सांस से धुआं जाता है, मुरली ढंग से नहीं बजती, वहां से याद कर लेना। मुरली एस देवड़ा बनाम भारत सरकार। किस मामले में अविवाहित मां के जैविक पिता के नाम का खुलासा किए बिना अपने बच्चे को जन्म प्रमाण पत्र प्राप्त करने का अधिकार है? अगर जैसे कोई माता है अविवाहित है, उसकी शादी नहीं हुई और उसने किसी बच्चे को जन्म दिया, तो वो बेशक उसके बच्चे के पिता के नाम का खुलासा किए बिना हॉस्पिटल से जन्म प्रमाण पत्र, बर्थ सर्टिफिकेट प्राप्त करने का अधिकार है, बर्थ सर्टिफिकेट प्राप्त करने का अधिकार है। बताइए, एबीसी बनाम राज्य, शमीम बानो जावेद, गीता हरिहरन। तो याद रखिएगा एबीसी बनाम स्टेट, उस महिला का नाम भी यहां पर छुपा दिया गया जिससे कि उसकी आइडेंटिटी रिवील ना हो। Right to privacy, right to privacy. चलिए, भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने किस मामले में घोषणा की थी कि जीवन के अधिकार में हवा, प्रदूषित हवा और पानी अधिकार में अनपॉल्यूटेड, अप्रदूषित हवा और पानी का आनंद लेने का अधिकार है, अप्रदूषित हवा और पानी का। फ्रांसिस कोहली, ग्रामीण मुकदमा और अधिकार केंद्र, एस जगन्नाथ, सुभाष कुमार बनाम बिहार राज्य, सुभाष कुमार बनाम बिहार राज्य। कौन से मामले में बात कही थी? कौन से मामले में बात कही थी बताइए, कौन से मामले में कही थी? Right to pollution free environment, right to pollution free environment, इस मामले में कि कई, इस व्यक्ति की कई सारी याचिकाओं को कई वाली कई सा एक, एक इसकी याचिका को स्वार्थी बता के, स्वार्थी बता के रद्द भी कर दिया गया था, स्वार्थी बता के रद्द भी कर दिया गया था, स्वार्थी बता के बच्चा रद्द भी कर दिया गया था कि ये अपने स्वार्थ के लिए ऐसा कर रहे हैं, ये अपने स्वार्थ के लिए ऐसा कर रहे हैं। बिल्कुल सही। किस मामले में बात कही गई थी? करो, थोड़ा बताओ, कोशिश करो। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही, सुभाष कुमार वाले केस में। ये मैंने आपको पर्यावरण में भी लिखवाया अभी भी थोड़ी देर पहले। इस मामले में, इस मामले में सुभाष कुमार बनाम बिहार राज्य के केस में, सुभाष कुमार बनाम बिहार राज्य के केस में। आगे आ जाता है, खाप पंचायत द्वारा अंतरजातीय विवाह की रोकथाम अवैध है। खाप पंचायत जो होती है ये इंटरकास्ट मैरिज अवैध है। ये कौन से मामले में कही गई? खाप पंचायत द्वारा अंतरजातीय विवाह की रोकथाम अवैध है। ये साथी अरुण मुगम सरबल बनाम तमिलनाडु केस में, अरुण मुगम सरबल बनाम तमिलनाडु, अंतरजातीय विवाह पर रोकथाम अवैध है। चलिए, बिजोय इनेमुअल बनाम स्टेट ऑफ केरल, बिजो इनेमुअल बनाम स्टेट ऑफ केरल किससे संबंधित है? बिजोय इनेमुअल, बिजोय इनेमुअल बनाम स्टेट ऑफ केरल, यह किससे संबंधित है? बताइए साथी, यह किससे संबंधित है? तांडव नृत्य धार्मिक विश्वास की सुरक्षा भारत के संविधान के तहत मौलिक कर्तव्य है। किसी भी स्थान पर अभ्यास, किसी भी स्थान पर अभ्यास। इसमें क्या था, एक स्कूल में एक बच्चे होते हैं एक व्यक्ति के, वो बच्चे नेशनल एंथम सिंग नहीं करते, वो कहते कि हमारे धर्म के खिलाफ है। ये किसके खिलाफ है साथी? ये हमारे धर्म के खिलाफ है। समझ रहे मेरी बात? तो इसके खिलाफ फिर केस चल जाता है, चल जाता है साथी, केस चल जाता है। समझ रहे मेरी बात?
तो जब उन पर आरोप लगाया गया कि भाई वो नेशनल एंथम नहीं बोलते तो बोलते जी हमारे धर्म का उल्लंघन हो जाएगा, उनको सस्पेंड कर दिया गया, मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा। तो वो एकदम सीधे खड़े रहते थे, वो नेशनल एंथम तो सिंग नहीं करते थे जनगणमन, लेकिन वो सीधे खड़े रहते थे, रेस्पेक्ट करते थे। तो यहां पर जो अपने धर्म का अधिकार होता है अनुच्छेद 25 और right to freedom of expression article 19, उसकी बात करके साथी ये रिलीजियस बिलीफ से संबंधित है, या आप ये कह सकते हैं धार्मिक विश्वास की सुरक्षा, रिलीजियस बिलीफ से संबंधित है। बी इमैनुअल बनाम केरल राज्य के केस में, बी इमैनुअल बनाम केरल राज्य के अनुसार राष्ट्रगान के प्रति अपेक्षित सम्मान दिखाने के लिए इनमें से क्या आवश्यक है, क्या अनिवार्य है, क्या जरूरी है? बी इमैनुअल केस, धार्मिक विश्वास की सुरक्षा, धार्मिक विश्वास की सुरक्षा यह किससे संबंधित है? आपको क्या करना होगा? नेशनल एंथम के प्रति, राष्ट्रीय ज्ञान के प्रति आप उसकी प्रॉपर रेस्पेक्ट कर रहे हैं। भाई लास्ट के 10 क्वेश्चन बचे हैं, सम्मान पूर्वक अब आप खड़े हो जाते हो, सम्मान पूर्वक अगर आप खड़े हो जाते हो सीधे, टू स्टैंड रेस्पेक्टफुली, अगर आप नहीं गा रहे, आपके धर्म की, धर्म बीच में आ रहा है, तो आप सीधे खड़े हो जाइए, सम्मान पूर्वक खड़े रहना बेटा, गाना नहीं, सम्मान पूर्वक खड़े हो ना तो भी आप नेशनल एंथम की रेस्पेक्ट मानी गई है। यौन उत्पीड़न वाला से संबंधित मामला कौन सा है? यौन उत्पीड़न को मानवाधिकारों के उल्लंघन के रूप में, यौन उत्पीड़न को मानवाधिकारों के उल्लंघन के रूप में, यौन उत्पीड़न को मानवाधिकारों के उल्लंघन के रूप में।
मानवाधिकारों के उल्लंघन के रूप में, बिल्कुल सही, विशाखा बनाम राजस्थान, तुकाराम रेप से संबंधित है। कपिला हिंगोरानी चालीस हजार कैदियों से संबंधित, माल न्यूट्रिशन ये भी उससे कुपोषण से संबंधित भी है। शाहबानो बेगम ये ट्रिपल तलाक से संबंधित है। तो याद रखिएगा विशाखा बनाम राजस्थान राज्य। आगे आ जाता है, कन्या भ्रूण हत्या पर पूरी तरीके से रोक लगानी चाहिए। किस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को आदेश दिया कि कन्या भ्रूण हत्या के खिलाफ कानून को पूरी ताकत के साथ लागू करना चाहिए, पूरे संकल्प के साथ? तो याद रखिएगा सी हैट, C E H A T बनाम भारत संघ, C E H A T बनाम भारत संघ, कन्या भ्रूण हत्या को रोकने के लिए जो कानून है उसको पूरे संकल्प के साथ लागू करना चाहिए। मानसिक गोपनीयता अर्थात बिना अपराधी के मर्जी के जो नार्को एनालिसिस होती है, नार्को एनालिसिस जिसे नार्को टेस्ट होता है, नार्को टेस्ट साथी आजकल अपराधी की मर्जी से होता है, पहले नहीं होता था, बिना अपराधी के मर्जी के भी हो जाता था। आजकल अपराधी आरोपी की सहमति से नार्को टेस्ट वगैरह जो होते हैं, झूठ, कोई व्यक्ति झूठ तो नहीं बोल रहा, उसके झूठ और सच का पता लगाने के लिए, तो इसके खिलाफ एक याचिका दायर की गई। तो मानसिक गोपनीयता को अनुच्छेद 21 का एक हत्या मान, एक उसका अंग माना है, मेंटल प्राइवेसी, क्योंकि जब आपके दिमाग पर मशीन वगैरह निकाल लगाकर झूठ और सच निकाला जाता है, तो इसने कहा कि मेरे मानसिक मानसिक उत्पीड़न है। तो बचपन बचाओ से भी संबंधित नहीं है, ये तो बच्चों से संबंधित होगा। केशवानंद भारती तो आप जानते ही हैं। अरुणा शानबाग के सभी हमने देखा था कि जिसमें पैसिव यूथेनेसिया, तो सेल्वी बनाम कर्नाटक राज्य, सेल्वी बनाम कर्नाटक राज्य। नींद का अधिकार, एक अनुच्छेद 21 के अंतर्गत नींद का अधिकार भी शामिल है, राइट टू स्लीप, अनुच्छेद 21 के अंतर्गत जीवन के अधिकार में राइट टू स्लीप, सोने का अधिकार भी शामिल है, सोने का अधिकार भी शामिल है, पॉलीग्राफ मशीन, नार्को एनालिसिस, नींद का अधिकार भी शामिल है। नाज फाउंडेशन तो वो बन जाता है आपका धारा चार सौ सतानवे वाला, तीन सौ सतहत्तर, तीन सौ सतानवे वाला, हाँ, नाज फाउंडेशन, केएम जोसेफ, अन्ना हजारे, रामलीला मामला, रामलीला मैदान मामला, रामलीला मैदान मामला जो था ये साथी राइट टू स्लीप से है, राइट टू स्लीप से आगे आ जाता है।
राष्ट्रीय ध्वज फहराने का अधिकार यह कौन से केस में कहा गया था? सम्मान के साथ राष्ट्रीय ध्वज फहराने का अधिकार। बस पांच क्वेश्चन बचे हैं। सम्मान के साथ राष्ट्रीय ध्वज फहराने का अधिकार, सम्मान के साथ राष्ट्रीय ध्वज फहराने का अधिकार, यह कौन से केस में कहा गया था? साथी नवीन जिंदल केस में। कौन से केस में? नवीन जिंदल। मुरली देवड़ा पैसिव स्मोकिंग और नवीन जिंदल केस सम्मान।